आपका धन्यवाद करते प्रभू, आपने बोट के एक्जाम समारे बच्चों को पास होने का फदल बक्षा, आपका लाको लाक धन्यवाद हो, हमारे भवन के बच्चे अच्छे नमबरों से पास हो है, हम सब का भविश्य आप ही का हाथ में है, एक्चली में खुदावन आप उसे गल्तिया होती है, उसे शमा मांगते हैं, हमें माफ करें प्रभू, हमारे आवश्वास को शमा करें, हमारे भूल चुक अपरादों को भी आप ये शुमसी के नाम में माफ करते हैं, खुदावन, जबकि शाम को बियारी लगा जाती है, उसके योग आप हमें बनाएं, तक उसमें प्रवपर रिती से अपने हाथों को डाले है, खुदावन, हमारे दिल आप पर लगे रहे हैं, इन किताबों को पढ़ते रहे हैं, प्रभू, टेप को लगातार सुनते रहे हैं, अब आज को भाई बिर्णम की लगातार सुनते रहे हैं, क्योंकि इसी में हमारा रप्चर चुपावाएं, इन से दूर न जाएं प्रभू, इनकी नस्दीक में बने रहे हैं, तमाम बंदोनों से आजादी बख्षें, और स्वतंतर होके आपके साथ उड़ने का फजल बख्षें, ये पवितरात्मा, इस पूरी मीटी का कंट्रोल आथ के हाथ में सौपता बिंदी प्रात्मा को येशु मसी के नामे मांता हूँ, आमें, थैंक यू जीजस, हलेलुया, प्रभू का नाम मुबारक हो, आए, प्रभू की तारिफ में, गीत का नमर 31 है, इंग्लिश सेक्शन में, स्टैंडिंग अन दे प्रॉमिस, थैंक यू जीजस, प्रभू का नाम मुबारक हो, आज भोक इस काने को का ये ख़्यों को भंडी तारिफ में, आए, जैंक यू जञा हैं ताहिए। ऑच नैंदी प्रोग्यों गहरु ऊएऊप एषनमान नाम यू जेस के उंदिसर्स्काश्कित सेक्टें विस लेचक सेक्टिन, घर minutes हो God Standing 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 on the promises of God My Savior Standing Standing I am Standing on the promises of God Look at that, Hallelujah standing on the promise that cannot fail when the holy storm and town and fill the cell by the living word of God I shall prevail standing on the promises of God oh standing say standing hallelujah standing on the promises of Christ my Savior stand and hear I am standing on the promises of God standing on the promises I now can see perfect present cleansing in the blood for me standing in the liberty where Christ makes me sweet standing on the promises of God oh standing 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 on the promises of Christ my Savior standing I am standing on the promises of Christ the Lord bound to Him eternal by my love's strong heart overcoming daily with the spirit I am standing on the promises of Christ my Savior stand and hear I am standing on the promises of God oh standing on the promises of Christ my Savior stand and hear I am standing on the promises of God my Savior stand and hear I am standing on the promises of God singing together standing oh yes standing standing on the promises of Christ my Savior I am standing on the promises of God oh hallelujah raise your hand and say thank you Jesus bless your name I am standing on your promise Lord I am standing on your word I am standing on your word because your word is a solid rock hallelujah singing along the promise is a solid rock hallelujah you are not coming on your word because your word is a worship of God you are coming on your word you are coming on the promise I am my word is a hope oh मेरे भाई वचन को था मेरे इस तलवार को कभी किरना नदे खुदा का धनेवाद हो आप लोग बैठ सकते हैं standing on the promises hallelujah wonderful हमारे बीच में एक सौंग है मैं sister Navidita को आगे बलाना चाहता हूं बैं खुदा उन की तारीफ में गाना गाना चाहती है hallelujah praise God thank you Lord praise the Lord Israel पेहचान अपने खुदा को Israel पेहचान अपने खुदा को His राय पेहचान अपने खुदा His राय पेहचान अपने खुदा वो हातों से बने मंदिर में न रहता वो हातों से बने मंदिर में न रहता तुझ में रहने को तुझको बनाया तुझ में रहने को तुझको बनाया तुझ में छुपा है तेरा खुदा तुझ में छुपा है तेरा खुदा हे जिराय जाकर बता हे जिराय पेहचान अपने खुदा को की जिराय पेहचान अपने खुदा को जो कुछ खुदा में था मसीहां में आया जो कुछ मसीही में था दुधन है पाया खुदाई के भेद का दूसरा पढ़ाओ हे जिराय तेरा एक खुदा है जिराय पेहचान अपने खुदा को की जिराय पेहचान अपने खुदा को तू जब भी गेरता है वो तुझ में उर्थता तेरी लडाई में हमेशा वो जीता तेरी लडाई में हमेशा वो जीता शक्रू की बाढ़ में जन्दा उठाई शक्रू की बाढ़ में जन्दा उठाई तेरा प्रधान तेरे ले खड़ा है जन्दाई पहचान अपने खुदा को इजनाई पहचान अपने खुदा को तेरा ही साथ उसने पिता से था मांगा साथ लेके जाने को तुछ में समाया साथ लेके जाने को तुछ में समाया आज तू ही बेदेल है तू ही बनिय तू ही बेदेल है तू ही बनिय तू नया यरूशलम तू ही अपनाता है जराय पहचान अपने खुदा को ही जराय पहचान अपने खुदा को तू ही बनिय तू ही बनिय तू ही तू ही बनिय तू अपने देश में है तू अब सनेश में है, तू अपने देश में है, साथ वी मुहर तू है, वो तुझ में आया साथ वी मुहर तू है, वो तुझ में आया, तेरी दिवारे उठकर खड़ी है, तेरी दिवारे उठकर खड़ी है दुहाई क्यों देता दलवार चला विजनाए पहचान अपने कुदा को फिजनाए पहचान अपने कुदा को फिजनाए पहचान अपने कुदा को पहचान अपने कुदा को फिजनाए पहचान अपने कुदा को अपने कुदा को पहचान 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 में एक बहुत आरे कोरस हैं, तो 307 नंबर इंग्लिस सेक्षिन में He is our peace प्रभगा धने बादो, वह हमारी शांती है वह हमारा चैन और इतने रान है इस बेचैनी भरी दुनिया में आमें, He is our peace अपने आके बंद कर गए आमें, He is our peace yes more you are He is our peace He is our peace He is our peace Who has broken down every wall He is our peace Yes, Father He is our peace Cast all your cares on Him For He careeth for you Cast all your cares on Him For He careeth for you He is our peace Oh, He is our peace Sing it together He is our peace Who has broken down every wall He is my peace He is my peace Oh, yes Hallelujah Who has broken down every wall He is our peace Amen He is our peace Thank you, Jesus Oh, cast all your cares on Him For He careeth for you Hallelujah Cast all your cares on Him For He careeth for you Thank you, Lord Jesus He is our peace He is our peace He is our peace Cast all your cares Cast all your cares on Him For He careeth for you He is our peace He is our peace He is our peace Oh, yes, Lord He is our peace Who has broken down every wall He is our peace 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 Who has broken down every wall He is our peace You are my peace He is our peace He is our peace He is our peace Oh, cast all your cares on Him For He careeth for you He is our peace Thank you, Jesus He is our peace He is our peace He is our peace He is our peace And cast all your cares on Him For He careeth for you Thank you, Jesus Thank you, Jesus That's your name, Lord Yes, Lord He is our peace He is our peace He is our peace You are my peace He is my peace वो हमारी शान्ती है वो हमारा चैन है प्रभू आप भी हमारी शान्ती है जब हमारा दिल बहुत बेचे है अनों ता प्रभू दुनिया में तब प्रात नम आपके पास आगे शान्ती मिलते है प्रभू क्योंकि आपका बादा है कि मैं तुम्हें अपनी श्यांति दिये जाता हूँ तुम तुम से कोई नहीं चीज सकता है आपके बचान में लिका अपनी सारी चिंता मुझे डाल दो क्योंकि मुझे तुमारा ध्यान है थैंक यू लौड आपने हमारी चिंता की है आपका थाने बाद हो कई बार खुदावन हम लापरवा रहे हैं क्योंकि हमने आपकी चिंता नहीं कह दी हम लापरवा रहे हैं उसके श्यामा मांगते हैं लिकिन आपने लगातार हमारी चिंता की है बहुत ज़्यादा की है प्रभभ आपका शुक्र हो थैंक यू लौड कुछ लौड़ लौड़ ब्लाझ वी धि dzięki यू ज्यू लौब भारवा बश्यादा आपका की हरे हैं लिशत ग्रवा बार नच्रवा क्यू लुग्याद टापका बेद लुगा लिए लिए लुग्याद टापका let me be a sacrifice let me be a sacrifice holy and acceptable Lord let me be a sacrifice worshiping your name let me be a sacrifice holy and acceptable Lord oh let me be a sacrifice God bless you in your praise Lord let me be a sacrifice holy and acceptable thank you Jesus Lord let me be a sacrifice worshiping your name oh let me be a sacrifice oh let me be a sacrifice holy and acceptable let me be a sacrifice let me be a sacrifice holy and acceptable let me be a sacrifice worshiping your name worshiping your name we thank you Lord we thank you Lord bottom of our heart you are a wonderful God amazing love amazing grace Lord we just raise our head and say thank you Father thank you for your love we worshiping you we adore you Lord my lamb my sacrifice my atonement you are my everything you are my all Lord thank you for your love thank you for your grace thank you for Lord thank you for your blood thank you Jesus for this wonderful message thank you Jesus thank you Lord thank you Lord we worship you we love you Lord we respect you we just raise your hand for your glory and for your honor Lord thank you thank you my Lord my lamb my worship you Jesus amen we bless your name we bless your name Lord you are wonderful you are magnificent God you are magnificent thank you Lord thank you Lord hallelujah worship you Jesus worship you my lamb my atonement my sacrifice my lamb you are wonderful blessed be thy name we honor you Lord we welcome you we welcome you Holy Ghost please Lord please Lord help us help us Lord we are needy people we need you Lord we need you Lord we need you Lord Lord please help us help us Father share your word thank you Jesus bless the pastor by you Lord Jesus bless the pastor thank you Jesus thank you Lord only believe thank you Jesus thank you Jesus and all things are possible close your eyes and only believe Lord you believe in your word my Lord I believe yes Lord my Lord I believe and all things are possible my Lord my Lord I believe thank you Jesus thank you Jesus my Jesus is here pastor by Yahshish my Joshua my Jesus Jesus is here you are right you are right Lord and all things are possible my Jesus Jesus is here my Jesus is here my Jesus is here and all things are possible my Jesus Jesus is you We thank you for our Heavenly Father For this wonderful time you've given to us To come under your shed blood And come in your presence To worship you in spirit and in truth To come in thy August presence To receive from you what we desire We thank you Father that in this hour you gave us a sweet communion An opportunity to come in your presence Under your blood we come Lord open the word for us Break this bread of life for us And feed thy lambs Cast away all fears from us And put in us that perfect faith Which would take us in a rapturing grace Father we thank you For you hear us Blessed be your holy name In the name of Jesus Christ we ask this prayer Let every evil and demonic spirit be cast away from this place in hell for the day of destruction The sweet holy spirit have the preeminence is here So Lord open the word In the name of Jesus Christ In the name of Jesus Christ we ask this prayer Amen Let's open our Bibles To Revelations 21 And We are just going to read verse 9 and verse 10 And there came unto me one of the seven angels which had the seven vials Full of the seven last plagues And talked with me saying Come hither I will shew thee the bride The lamb's wife And he carried me away in the spirit to a great and high mountain And shewed me that great city The holy Jerusalem Descending out of heaven From God Then we jump on to verse 23 Then we jump on to verse 23 And the city had no need of the sun Neither of the moon To shine in it For the glory of God Did lighten it And the lamb is the light thereof Lord Jesus we thank you for that word Under your blood we come Break this bread of life for us And feed us Lord And feed us Lord In the name of Jesus Christ we ask His prayer Amen You all can be seated Blessed be the name of the Lord For this wonderful privilege He's given to all of us For this wonderful privilege He's given to all of us To come in His presence And how wonderful it is To come in His presence And we really thank God And we see each other under the blood of Jesus And we see each other under the blood of Jesus As perfect That's what we are right now Perfect In the presence of God To enjoy His presence and His word Amen And we really thank God That He is opening His Bible for us In such a way that we are able to see things And understand it Isn't this wonderful The Bible was compiled in the days of Luther The Bible was compiled in the days of Luther And since that time approximately 300 years have gone And millions have studied it And millions have studied it Yet nobody has been able to complete it पर तो भी कोई भी इसको पूरा नहीं कर पाया Why? क्यों? It's a book of mysteries ये भेदों की किताब है Amen It's an eternal word ये अनंत वचन है And you can't end up eternity और आप अनंत के सिरों को बांध नहीं सकते Can you say Amen? क्या आप आमीन बोलते हैं? Eternity has no beginning, eternity has no end अनंत का ना तो आगाज है और ना उसका अंत है Amen And now we really thank God for this day which He has given to us, the first day of the week और हम वास्विक्त हमें खुदा का धनिवाद देते हैं इस दिन के लिए जो हफते का पहला दिन खुदा वने में दिया The day He won victory over death, hell and grave Amen वो खास दिन जिस दिन उन्होंने मृत्यू अदलोक और hell नरक पे जैप्राप्त की To prove to all heavens and earth ताकि सम तमाम स्वर्ग अपृत्वी के सामने साबित कर दे All powers in heaven and earth are given unto me स्वर्ग अपृत्वी की सारी शक्ती मुझे दी गई है So we are on the winning side तो हम जीतने वाली तरफ हैं Amen We are on that side which has already won हम उस तरफ वे जाओ हमें जो पहले से जीत चुका है And let me tell you one thing और मैं आपको एक चीज बताना चाहूंगा It was the promise for this age ये वो वाइदा था इस युग के लिए That the accuser of our brethren is cast down Amen कि हमारे भाईयों पे दोश लगाने वाला गिरा दिया गया है And he has no place और उसकी कोई स्थान नहीं बचा That's right ये बाद ठीक है But we won by the blood of the Lamb पर हम मेंने के लहू के द्वारा जीते हैं Is that right? क्या बाद ठीक है? So blessed be the name of the Lord मुभारगो खुदावन का नाम Here we don't just come to meet each other हम यहां मात्र एक दूसर से मिलने नहीं आते But actually we come here to meet the Lord पर हम वास्विक्ता में यहां पर प्रभू से मिलने आते हैं Amen God's name be really praised थुदावन का नाम वास्विक्ता में जलाल पाए Now today I'd like to go a little further But I'm going to read very less अब आज मैं थोड़ा आगे बढ़ूँगा पर मैं बहुत कम पढ़ना चाहूँगा अभी Because the minute I read today I got a subject क्योंकि जिस शण मैंने इसको पढ़ा मुझे एक विशे मिल गया And I would like to pick up that subject with you today evening Amen और मैं उस विशे को आपके सामने रखना चाहूँगा अज शाम Is that right? क्या बात ठीक है? Amen Amen, are you relaxed? क्या आप आराम से हैं? Amen Amen Now I'm going to start from that place where we left last time And I'm going to read paragraph 406 Of the message future home Why is it God so thought and cared so much About that little place of Palestine? क्यों ऐसा है कि खुदा ने ऐसा सोचा और इतनी जादा अधिक चिन्ता करी उस छोटे Palestine के जमीन के लिए That portion in Israel वो जो इसराइल में है हिस्सा Why did God cared so much for it? क्यों खुदा ने उसकी इतनी चिन्ता करी? See देखा When it's just a little spot जबकि देखिए वो तो एक छोटा छोटी सी जगा है But right in there is where the temple is set Amen But ठीक वहाँ पर वो मंदिर स्थित है होगा That's where the new Jerusalem will break up Amen ये वो जगा है जहाँ पर वो नयरुशलम फूट के निकलेगा Right there All amount of olive shall cleave जेतून जेतून नाम पहाड फट जाएगा Part to the right and left एक तरफ डाईयोर और एक दूसरी तरफ बाईयोर Sure पक्की बात है When she pushes up from the beneath जब वो जो है नीचे से धक्का मारके उपर आएगी What? क्या? That mountain वो पहाड This surface will break forth ये जो उपर की सत्य है ये फट जाएगी Mount of olive will cleave जो जैतून नाम पहाड है वो बट जाएगा It'll give way to this mountain to come up और वो जगा तयार करेगा रास्ता खोल देगा इस पहाड के लिए जो की उपर उभर की आएगा Which you are reading now in Revelations 21 जिसके विशे में हम यहाँ पर प्रकाशवा के किस्म पढ़ रहे हैं 1500 miles high पंदरा सो मी लूचा Now they say it's pushing apart like this वो ऐसे नहीं कहते कि वो इस तरीके से भार उभर की आ रहा है उस दिन में जब वो अपने पवित्र कदमों को उस पहाड पे खड़ा करेंगे गौर करिये उनके सिहासन के उपर पंदरा सो मी लूचाई पे क्या आप मेरे साथ इसको पढ़ रहे हैं? उस पहाड की चोटी पे जो चोटी का पत्थर है वो वो जगह है जहां पर सिहासन है आमीन जहां से जोती हर जगह जा रही है मैं सोच तो हूँ आपने इसको समझ लिया है उपने सिहासन पे पंदरा सो मील की उचाई पे तब वो एक वाक्य बोलते हैं याद रखिये याद कीजिए शाटान ने उसकी परिक्षा करने की कोशिश करी एक समय में पहाड की चोटी पे देखा क्या मतलब है इसका भाई? जिस जगह पे उनकी अजमाईश हुई बाद में एक और भूसरे पहाड पर वोही जगह उनका सियासन बन गई और ये वो जगह जहाँ मेरा विश्य है अलिलूया अजमाईश का स्थल बनता है अधिकार देनी की जगह ये वो जगह जहाँ से मैं अपने विचारों को ले रहूं और काश खुदा अन मुझा न उग्रे दे ताकि मैं आपको कुछ उधारों को दिखाने की दवार आप सको समझा पाऊ आज मैं आपको बहुत लंबा नहीं रोकूंगा और क्योंकि हमें कल निकलना है और कुछ भाई लोग ट्रेन से जा रहे हैं आजी तो हमें समय से ख़तम करना है तो मैं समय के अनुसार रहना चाहूंगा और इसको ख़तम करना चाहूंगा पर सदर्ग हो ये क्या कुछ हम आज प्रचार करे हैं और काश खुदावन आपके हिर्दों से बात करे कुछ तरीके हैं जिस तरीकों से युद्ध जीते जाते हैं और मैं आपको दिखाना चाहता हूँ मेरे बेशकीम्ती भाई जो स्थान मसी की अजमाईश का था आखिरकार उनकी सिहासन की जगा बन गई आपाएंगे इस पहार की चोटी पे वो वहा है जहां पर सिहासन है जहां पर मेमना विराजमान है और पूरी दुनिया पे शासन कर रहा है वासविट्टा में तो पूरा जो भ्रहमान है उस पे और उनकी जो जोती है वो पूरे नगर पे चमक रही है कोई भी उनकी स्पर्धा नहीं कर सकता सुनिये मेरे भाई एक दफ़ा जब आप एक परिक्षा में सफल हो जाते हैं हर एक को आपकी परिक्षा नहीं दी जाती आपको आपकी परिक्षा दी जाती है ताकि आपका उठ्थान हो और जब आप परिक्षा के बाद आपको उठ्थान मिलता है कोई भी आपकी जगा में शरीक नहीं हो सकता आपके साथ आपकी उपासने में कोई भी शामिल नहीं हो सकता जो उपासने आपके पास है कोई भी ऐसी उपासने नहीं कर सकता क्योंकि यह के वल आप ही थे जो उस अजमाईश उस परिक्षा में से होके गुजरे क्योंकि उस उपासना को लाने के लिए उस अधिकार को प्राप्त करने के लिए यह के वल मात्र कलीस याई सदसेता नहीं यह मेरा प्रभू येशु के नाम में अबतिस्मा हुआ यह कुछ अजमाईशों को कुछ परिक्षाओं के पास होना है याद रखे अपने जीवन में मैं हरे एक से कह रहा हूँ यहाद है कि छोटे बच्चों से भी टेस्ट्स are your best friends जो परिक्षाओं हैं वो आपके सबसे बड़िया उत्तम मित्र हैं टेस्ट्स love you जो परिक्षाओं हो आपसे आखिरकार प्रेम करती हैं उनसे घ्रिना मत करिये क्योंकि यह परिक्षाओं हैं जो कहती हैं Every child of God when he comes to God is tested and child trained अरे खुदा का बच्चा जो खुदा के पास आता है उसकी परिक्षा होती है और उसकी प्रशिक्षा होती है But the intent of the test is not for the destruction of the child पर जो मन जो मन्शा है उस परिक्षा को लाने के लिए उदेश जो है वो ये नहीं कि वो बच्चा बरबाद हो जाए पर वो इसलिए टाके उसकी पढ़ती हो वो एक नए उचाई को चूमे वो एक नया उपासना सीख जाए उसे नया मौया की अवस्थान मिले जा बर वो ऐसे खुदा की उपासना करे जो बिल्कुल अनोखा हो जो बाकि एक नहा कर पाए कोई और उस उपासना में शरीक नहीं हो सकता जोजर उस गीत को नहीं गा सकता केमल जेवांत या वो जो जीता है उस गीत को गा पाएगा कोई और नहीं they all have to keep quiet they don't understand why they don't understand they have not gone through that process how can they understand that worship they won't understand the meaning and the depths of the words spoken in that worship they don't understand the meaning and the words spoken in that worship for others it's just a prayer for others it's just a small worship but the worshipper knows and his God knows why has this worship come? and you know what? it's not just a worship that worshipper receives authority a throne a rulership the place of temptation becoming the place of possession a place of rulership I want to show you that the prophet brought this type I thank God for this prophet and I thank God for this prophet the thoughts of God were transferred through him to us that we can understand what is being brought us to us follow it with me please turn with me to the book of Matthew chapter 4 to see exactly where is it and how it is written you know our Lord had fasted 40 days and 40 nights afterward he became a little hungry that's when the tempter came and brought three big temptations and a Lord won over these temptations by three quotations of it is written and a Lord won over these temptations by three quotations of it is written three times he said it is written it is written it is written and I want to show you and I want to show you these three temptations these three temptations were like the three peaks and after the three peaks were over angels came and ministered to him I am going to read that part the first temptation he is asking him to look down these stones make them bread is right in the second temptation he takes him to the top of a temple he is bringing up higher so he is bringing up higher now as they now cast thyself down from this place he says he now cast thyself down from this place for it is written angels will hold you he said it is written again thou shall not tame the Lord thy God now comes the third temptation now comes the third temptation watch that third one this is where the test ended for a short period of time and I am going to read it out for you from verse 8 again the devil taketh him up into an exceeding high mountain and sheweth him all the kingdoms of the world and the glory of them the devil took him to a very high mountain from where he showed him all the kingdoms of this world naturally it has to be the highest mountain it could not be Mount of Olives it could not be any other mount from where he showed him the whole world it must have been the tallest mountain where did the devil bring Christ on top of Everest Everest from where he showed him the whole earth or maybe K2 from where you can see the whole view of the earth I am listening that's right that means he inhabits those places he inhabits those places you don't have any vegetation there but there are some mountaineers who try to climb those places Christ was taken in his spirit to that place and stood there and saw the kingdoms of this earth follow that with me please my subject is not to show you Everest or K2 but yes it was a very high mountain exceeding high mountain and there is only one exceeding high mountain today from where you see the whole earth he brought him in the spirit to that place which place must have been shown first China India Chin or India Hindustan Amen That's right On the east side Japan Purovii طرف Japan On the west side Europe Pashim की طرف Europe Because that was the known world 2000 years back In the time of Christ nobody knew about United States American continent had not yet been discovered America joh mahadwip thay وہ abhi takk kye patah naih chalye thay Are you understanding it? Kya aap smajh raha hai But he was shown the whole kingdoms of this earth Are you with me? And after seeing that all And after seeing that all He said I will give you all this If I should paraphrase it Can you see Tibet? Can you see this India? Can you see this China? Can you see this Europe? I'll give you all this And my brother in one message said Christ knew in any case He's going to fall air to all that In other words He knew If I should personalize for this country I will get this place After paying the price I'll shed my blood for these people Then I will get this land Are you understanding it? Very interesting And when that temptation was done He said He said Only thing If thou will fall down and worship me Is that right? I'll give you this post But you have to do a little favor to me You have to do a little satanic something I'll load you with money The only thing you have to do is You need to miss some Sundays You have to miss some meetings And you have to follow me I'll load you with this what you see in the world All you think you have to do is Speak few lies Speak few lies here and there And I will lift you very high You lady I'll load you with money I'll give you with money What you think you have to do is You have to do something wrong You have to do a little wrong thing I don't want to say that That's all happening in the industry today And I lift you very high Are you understanding brother? Same kind of temptation comes to all Few lies Few bribes Few wrong things Just do a little Bow before me And see how I lift you up I lift you to a place you have never known before Christ chose the root of suffering to get exalted and not to bar before the devil same kind of things same tactics being applied even today he didn't leave the only begotten son listen to it carefully but that son knew one thing I already had a glory who's testing me someone who's not actually the rightful owner of these things God sent a prophet today to tell you and I we are the original heirs of this earth that title deed belong to us this devil is only a squatter it's just a matter of a little time just a matter of little time when he's ruling on this earth who is he to give you and I but the father giving his son adoption rulership authority can you say amen that's what the real bride is for but I want to show you another aspect maybe I didn't see it I didn't see it but when I read this message it suddenly opened up how prophet is tying this mountain where his throne is to that mountain where he was tempted the same place where he was tempted was the same location later where his throne is he never bowed to that devil who never bowed to that devil are you listening he never bowed to that devil but what did he say to him on that mountain because he was the real seed of Abraham not seeds but seed and that is Christ and he bowed to Christ the royal seed of Abraham tell this devil get the hands Satan for it is written thou shall worship the Lord thy God and him only shall thou serve कि तू अपने खुदा यहोवा को ही दनवत कर और उसी की सेवा कर only him केवल उसकी don't worship any second or third person किसी दूसरे तीसरी शक्सियत का उपासना मत कर thou shall worship only the Lord thy God केवल अपने प्रभू यहोवा की उपासना कर and holy shall thou serve और उसी की सेवा कर after that last peak उस आखरी चोटी के बाद he went into another phase वो एक और चरण में घुज गए which was actually the beginning of his ministry जो की वास्विकता में उनकी सेवकाई की शुरुआत था I want to show this to you मैं आपको यह दिखाना चाहता हूँ this is where his ministry began यह वो जगाती जहां से उनकी सेवकाई चालुई and he won over the devil और उनने शातान पे जीत प्राप्त की on that mountain उस पहाड के उपर and verse 11 says और ग्यार वियाईती कहती है then the devil leaveth him तब शातान उनके पास से चला गया and behold angels came and ministered unto him देखो स्वर्दूत उने आकर उसकी सेवा करी why? क्यूं? he was the only begotten son he was the principal royal seed he earned visitation of angels he didn't pray lords and angels and visions the victory over that devil on that mountain made way for this son to receive visitation of angels वो जीत उस पहाड पे उस शदान के ऊपर इसने एक रास्ता खोला कि दूत आने पाएं visitation ओ दूतों का उनके पास it began a phase उसने चरण को चलू किया and he got united with the father जब वो पिता से एक हुए and father heard him अब पिता ने उनकी सुन ली उन्हें दर्शन दिये in that ministry which he began उस सेवकाई में जिसको उनने चालू की थी and he had some authority और उनके पास कुछ अधिकार था which could be seen in that ministry जो सेवकाई में दिख पा रहा था over the devils शतानों के उपर over every evil and sickness हर एक बुराई और बिमारी के उपर that place of temptation became the place of his authority वो अजमाईश की जगा वही जगा बन गई उनके अधिकार प्राप्त करने की then when he came to the end of his ministry और फिर जब उपनी सेवकाई के अंत पे आए he was taken to another mountain वो फिर से एक और बाढ़ पे ले जाए गए this time it's Calvary इस दबाई एक Calvary है what happened on that mountain उस बाढ़ पे क्या हुआ he crushed the head of the suppon उन्होंने सर्प के सिर को कुचल दिया he won a victory उन्होंने जीत अजिल की what happened after dying क्या हुआ उनके मरने के बाढ़ immediately he entered the third ball एक दम से वो तीसरे के जाओ में घुजगाए what happened क्या हुआ he kicked the devil उन्होंने शदान के लात्मावी the one who tempted him on that mountain वो जिसने उनकी अज्माईच उस पहार पे की after dying on this mountain इस पहार पे मरने के बाढ़ he came down वो नीची आए said my blood is still fresh उन्होंने का मेरा लहुआ भी ताजा है वहाँपर now give me those keys what is it brother ये क्या है मिरे बाई rulership authority after that temptation on that mountain उस अज्माईच के पश्चाज जो पहाड पे हुई when he was ready to die to self to die and pay the price but his death was exactly the beginning his death started the work and you dying to yourself starts a work of God in your life don't look at your body if I look at your body brother I should be resting at home I should tell some brothers please help me you take this message you take that message you brother take today's message you brother take today's message I have got plenty of brothers but let me tell you the facts we are not seeing ourselves we are in a battle and we are to see that whom we are fighting with when you are ready to lay down yourself that's when victory begins try to catch it brother sister there will be times in your life you don't like to worship but if you can worship in that time it's a victorious worship and that worship is accepted by God with a special blessing which you receive in your life which you receive in your life the place of temptation became the place of authority made way for the throne the minute he died on Calvary my father he couldn't tolerate it actually today I understand how he must have felt the one who was in a constant fellowship with the father to just have few minutes without father today you may not even understand an ounce of what I am saying here you can't understand an ounce of what I am saying because we are in a place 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 maaf karir for my sarcastic Paul-like nature maaf karir maaf karir maaf karir maaf karir paulus saman sobhau ke liye but the sarcasm does something amen but the young who is kuch bhala kama kata hai aaj aise logu are joh pita ke bina mahinoh guzar saktay leagun yaha maare paas eek vyakti jis ka naam prabhu yesh masih amen 24 hours he is in communion with the father what did paul say pray without ceasing bina rukhe dua maanggo how can you do that kaisi aap kar saktayin se you can't do it without the nature of Christ aap kabhi bhi masih ke sobhao ke bagheer is kaam ko nai kar saktayin everywhere you are har jaga jahaan par aap hain you are talking with the father aap pita se baat kar rahein every situation you are in har ek parisiti jis me aap hain you are talking with the father aap pita ke saat ek vartalaap mein hai in nehru place nehru place mein in a mall kishi mall ke in a metro kishi metro mein you are in your own world aap apne duniya mein khoi we hai you smile aap muskuraate hai other person sitting before you thinks you are crazy but he doesn't know you are living in a world you are living in a world with your father aapne pita ke saat trying to commune with him and you said father and you go there and it's done then you go to the next place father and it's done father father what should I do tomorrow and he shows him a vision for little time after Gatsamni that vision that dealing that unity was broke he couldn't suffer that that's why he said if it be possible let this cup pass away nevertheless not my will but I want to ask you a question today Thursday night to Friday evening approximately twenty to twenty four hours Thursday night to Friday ki sham 18 to 20 hours out of all this life of 33 and a half years he couldn't tolerate 18 hours without the father and he cried my father my father why has thou forsaken me he couldn't tolerate that but the bible says for this cause to unite with you and me now my question is why did he suffer that separation for some hours and as an Azazel he got ministry he went down to hell why did he do that to pay the price that there will be a future sons and daughters their fellowship will not be broken father will never leave them I suffer this separation for them that they may never be separated not even for a single minute they are in constant fellowship with the father that's why he paid the price I listen for a little time his last temptation and his passion and his death on the cross but that cross made way for his throne the bible says the prophet said therefore God raised him up on high and he ascended ascended so high that he even has to look down to see heaven are you understanding that place where he died became the place from where his authority and rulership began over the whole earth can you say amen let's go and have to pick up some examples example number one Abraham God told Abraham I will show you a place and the bible reads like this let's read it brother no scripture is ever old let's not just overlook these things because this is wonderful because it is a word Genesis 22 and we are reading from verse 1 and it came to pass after these things that God did tempt Abraham follow it with me for a minute brother where is this temptation let's read it and said unto him Abraham and he said behold here I am and he said take now thy son thine only son Isaac whom thou lovest and get thee into the land of Moriah and offer him there for a burnt offering upon one of the mountains which I will tell thee off follow it God is calling Abraham to a mountain what for a temptation and he will be tempted on that mountain follow that brother on the third day he saw that place to cut a long story short his son is with him and laying aside all emotions laying aside all the ten senses he started working by his sixth sense super sense took over he stopped looking at Isaac he stopped looking at circumstances he took the knife in full obedience to the word verse ten and Abraham stretched forth his hand and took the knife to slay his son that's when God intervened that temptation was not death of Isaac that temptation was not the intent to destroy a believer but to take him to another step and Abraham stretched forth his hand and took the knife to slay his son and the angel of the Lord called unto him out of heaven and said Abraham Abraham and lift the volume a little bit because I have to strain my neck a little bit and he said here am I and he said lay not thine hand upon the lad neither do thou anything to him for now I know that thou fear is God seeing thou hast not withheld thy son than only son from me your test is over I have understood who you are stop don't go any further don't kill the child I didn't want to actually kill him but I wanted to bring you to another level I know the next step there but I don't know how to interpret it but I want to tell you church in the suspense of between death and life half hour seemed like a millennium what was happening there God bringing his worshipper to another level which he had not known before he never knew that name now God is going to reveal a name there Amen that name never came before the test Amen but when the worshipper of that age went to that mountain and won a victory there after receiving that victory God said stop Abraham don't harm the lad I want to ask you what would be the feelings in the heart of Abraham Abraham what kind of worship would have come to all the guys there are no words to explain that you can't have words God knows how to get those words from his worshipper when that moment was there and when the angel said stop Abraham don't harm the lad but the altar is made and Abraham lifted up his eyes and looked and behold behind him a ram caught in a thicket by his horns what would be the expressions in Abraham when he must have seen that ram somebody who will take place of his son what kind of worship must have come out of that believer but I want to show you brother what happened after that temptation on that mountain and I want to tell you and I want to tell you this civil-ledded man because I am going to develop it to this age also because I am going to develop it to this age also sit down please this civil-ledded man is our exact shadow of another civil-ledded man ending with H.A.M. today if you follow Abraham's life in the book of Genesis this was his last mountain this was his last mountain experience if you read the Bible carefully because after this he went to Beersheba next chapter Sarah died next chapter beautiful Rebecca is brought for Isaac next chapters Abraham marries Katoorah and bring other children you don't find any for the mountain this is the last mountain in that seven-ledded man in his ministry as a believer what happened there brother when he was tempted there a test I want to show you what happened after the test he offered the ram for a burnt offering instead in the stead of his son what worship must have come from Isaac what must be the feelings of Isaac when he saw that ram if I should say it today after seeing those seven eyes and seven horns and that face somebody took my place somebody was my representation but when did he get that after the test Barbarum call it the double test Barbarum did he preach it in Patriarch Abraham so many messages where he brought that temptation but that same mountain where he was tempted a name is revealed to Abraham verse 14 and Abraham call the name of that place Jehovah Jireh and Abraham has kept the name Jehovah notice the circumstances in which the name of Jehovah is revealed to a believer he was not eating cake in Barista he is not eating a sub sandwich he is not enjoying lollipops he is under a test he is under a pressure when he is brought to that place when it is life and death yet the believer said I will follow what my God has said I will not bow to my emotions I will give the word the first place he lifted a knife that's when God came stop Abraham don't go any further don't harm this lad you are one now I will give you the next step a new name this name is not revealed to Lot this name is not revealed to Ishmael only you Isaac only you Abraham you are partaker of this name only two people were there on the mountain and a third one and that was of the angel of the Lord if you can see the message and after that temptation was won can you see brother a name is dropped okay Abraham ready for a next step I till today you understood this a man has to bring a sacrifice good I am showing a new thing I am the provider of the sacrifice that mystery wish was in the back part of God's mind God providing a lamb he dropped to his worshipper on that mountain with a name which will be joined to Abraham and his seed after that day after that test they have a claim on that name they have a claim on Jehovah Jireh Lot has no claim on Jehovah Jireh Lut Lut has no claim on Jehovah Jireh Jehovah Jireh never provided the ram for Ishmael Jehovah Jireh never provided the ram for Lot Jehovah Jireh never brought the ram for Sodomites Jehovah Jireh never brought the ram for Sodomites it was an exclusive lamb only for Abraham and Isaac they will see it they will see it coming into existence and see it going out of existence he is who is who will see it in the wajud and he is who will see it in the wajud and he is who is by spoken word a ram is created but how to come to that level to see that spoken word becoming flesh he first took he first took the believer to that mountain for a test and tests are little painful tests need control test means mind control heart control time control many controls are there in the test and God knows his method who will be able to go through that test and after that is over and the ऐसा परीक्षा प्राप्त और टिक लगा विश्वासी चर्चा है और एक जिसकी परीक्षा हुई नहीं दोनों साथ में बैठें दोनों की वर्शिप का ब्रदर क्या कंपेरेसन है कौन समझेगा ऐसे की वर्शिप अगले को पले भी नहीं पड़ेगा ये बोल क्या रहा है उस परीक्षा परेक्षा प्रेक्षा पासाग जो है उसे बिल्कुल अपनी निजी व्यक्तिका तु पासना मिलती है do not do that there was not a third or fourth person on Mount Moriah कोई तीसा चौदा शक्स नी था मोरिय पहाड पे एक्स्क्लूसिवली अबरहाम ही और एजक और इजाक दू इस मेमने को देख दू इसे देख ले ये तेरे ले महिया हुआ नोबदी अबरहाम नही था अबरहाम था उस दिन से अबरहाम के पास ये प्रकाशन था खुदा वन के पास एक महिया के वह मेरा है और मेरे वंच के लिए उस दिन से वो समझ गया और मेरे वंच के लिए एक कुरबानी है वाविल जानता था एक कुरबानी है and the right sacrifice is a lamb और जो उचे ठीक कुर्बानी है वो एक मेमना है but to Abraham God went one step ahead for you and your seed तेरे और तेरे वंश के लिए is that lamb वो मेमना है you I have chosen out of the kindreds of this earth for whom I have reserved a lamb Amen मैंने तुझे जुना है इस पृत्वी की सारी जातियों में से कि तेरे लिए खास में एक मेमना रखूँ If the test is exclusive the blessing is exclusive Amen अगर परीक्षा अनोखी एक के लिए है व्यक्ति विशेश के लिए है तो आशीशे भी अनोखी उस खास व्यक्ति के लिए है Nobody else can share that blessing कोई और शक्स उस आशीश में शरीक नहीं हो सकता God who lifts his son ये खुदावन है जो अपने बेटे को उठाते है Sit down for a minute please बैठे एक मिनट के लिए क्रिप्या Amen I want to show you something After revealing that name मैं अपको कुछ दिखाना चाहता हूँ उस नाम को प्रगट करने के बाद Now God says the next thing अब खुदावन अगली चीज कहते है And the angel of the Lord call unto Abraham out of heaven the second time Amen फिर यहवा के दूत ने दूसरी बार स्वर्क से अब्रहम को पुकार के का Follow it brother Follow it sister After that last mountain उस आखरी पहाड के बाद When he won that victory जब उस ना उस जीत को प्राप्त किया And saw his land Now the angel calls second time Speaking of another season If spiritual mind can catch it What is that second time message? And said By myself have I swooned Sayeth the Lord Yahweh you Because thou hast not Thou hast done this thing And have not withheld thy son Thine only son That in blessing I will bless thee And in multiplying I will multiply the seed As the stars of the heaven as the sand Which is upon the seashore And the seed shall possess the gate of his enemies What happened? The place of temptation Became the place of possession And authority Possessing the gates of the enemies Every statement He had said it previously This is an additional line Because the place Where he tests Is the place Where he gives authority Many a times You can't find God Unless you go through a test And it's the test That makes you Know who God is Tests are of various types I don't want to name them It could be anything in your life Maybe you are going through a financial test Maybe you are going through a family test Maybe it may be your Physical I mean subject test I mean the test exam Don't be discouraged You are the seed of Abraham Listen brother Tests are beautiful Don't be afraid of them But after the test Now let's cut the cake Come on Abraham Don't kill Isaac with this knife But we will cut a cake for you This is a blessing Thy seed Shall possess The gates of their enemies A very thoughtful blessing Because God knew From Genesis And even before that There is a power called Lucifer With his fallen stars Who will keep on competing with Abraham's seed Sometimes like Haman Sometimes like an Amalekite Sometimes like a Philistine Or anything But I give a promise Whatever form that enemy comes in In any age In any age In any age In any age Thy seed In any age Shall possess The gates Of their enemies They are their victors They are on the winning side A worship Received authority From that day From Moriah The probability of defeat Was made zero Amen I want to make it Sure to you tonight The day Jehovah Jireh came The probability of defeat Was made zero Now the seed of Abraham Can never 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 Be defeated Because Whenever God sees The seed of Abraham He remembers that mountain He remembers his promise And he knows This is the seed of Abraham His enemy cannot have victory over him It is he who will rule Let me show you some other characters There is another man after Abraham He also went through a temptation This boy's name is Jacob This boy's name is Jacob And this Jacob Is a shyster Yet he is very cunning He deceived his father In full consent with his mother Why? It was not wrong The way may look wrong But mother knew the promise That's right She heard it That's why he She did that He received that blessing Actually he stole it That's right Churaya Chura liya Then he ran And then he ran But this one who stole the blessing Is receiving a vision Amen But this one who stole the blessing God's coming I am your God God's coming God's coming I am your God God's coming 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 लगा कि यह गलत कर रहा है लेकिन वो गलत था नहीं अब गलत करके भागा इसाओ को कुछ आई उसना का मैं इसको मार के खतम करूँगा तो सबसे पहले एक जगा लेट के सोए दर्शन चालो सीड़ी मैं तेरा खुदा हूँ सीड़ी देख एक दिन ते को बुलाओंगा थीड़ी पे and the place you are standing is still lying down his holy ground और जिस जगा पे तू लेट आवा है जहां पर तू है वो पवितर भूमी है वो पवेटर भूमी है even in his fallen state यहां तक है उसकी कीरिवी स्थिती में भी और एक दिन उसको कोई दाम चुगाना था उसका कहलने वाला भाई एसाव से मिलने आया ये था वो समय जब याकूब की समस्या आई अब जचटी महर में पाते हैं वो एक दबाओ के नीचे आया वो घबराया था वो जान था अब और उसका परिवार इसाव के दोरा मार दिया जाएगा तो उसने तोफे भेजे उसने वो जो पूरा काफला था उसको आगे बढ़ाया और वो अकेला रहे गया और अब उस खास रात एक बहुती समारक रात थी वो एक परिक्षा में से होके गया और वो एक आदमी से लड़ा अगर मैं बड़े सपश तरीके से इसको कहूँ वही मलकी सदेक वही मलकी सदेक नीचे आए शाम के समय में नीचे आए पूरी रात पूरी रात उसके साथ बने रहे नीचे जानता अगर आज का याखूब इस बात के प्रती जाग रुख है उस आदमी के प्रती जो याँ है और जब तक इस सुभाई याखूब की चाल में मतलाव था after that test उस परिक्षा के बाद the same place that he was tempted याँ उसकी परिक्षा हुई was the same place याँ थी वो जगा that God said tell me your name he said my name is Jacob he said you'll no more be called Jacob from today you shall be called Israel to Israel for as a prince you shall rule you'll have authority with your God the same place that he was tempted याँ उसकी परिक्षा हुई was the same place याँ थी वो जगा that he received authority याँ पर उसने अधिकार पाया he received a new name याँ उसने एक नाम पाया what did Prabh Brannam say याँ आमने क्या कहा every time a victory was won a name was changed Amen हर दवा जोने जीत जीती गई हासिल की गई तो नाम बदला गया new name is for victorious नया नाम जैवंत के लिए है for victory you need a test जीत के लिए आपको एक परिक्षा की जरूत है कोई ऐसा रास्ता बताओ जो बिगए टेस्ट के हो जिसमें नया नाम बता लग जाए मुझे मेरा नया नाम भी मिल जाए भाई कहे बहन कहे मुझे मेरा नया नाम भी मिल जाए और टेस्ट ना हो ये टेस्ट से हट के कोई रास्ता बताओ यार संजमारी है क्या है इन परिक्षाओं ने यार दिमाग खराब कर रखा है अरे प्यारे भाई question paper को लिपटा के चूमो रो कभी कभी मैं अपने बच्चों से कहता हूँ questions को कहो ये तुमारे दोस्त है हर question examination के paper का तुमारा दोस्त है जो तुम से कह रहा है मैं तुमें promote करने आया हूँ सबसे गहरा दोस्त वो सवाल क्योंकि कर सही जवाब दिया तुम निकल गए वो आया है तुमें बढ़ाने के लिए वो दोस्त नहीं जो तुमारे दुनिया के है लेकिन वो सवाल वो है तुमारे दोस्त ये है तुमें उठाने के लिए questions जो च्छे लगते नहीं है नहीं question paper 10 बजे माटा जाता है नहीं हाँ साड़े 10 बजे पेपर शुरू होता है नहीं तो 10 बजे आंसर शीट सवा 10 बजे शायद question paper 15 मिट पर देते हैं पढ़ने के लिए तो कई लोग अनमारी है ये कौन है हाँ वाले डरते हैं लेकिन जिन के पास रहम है प्ली सुनिए और जिनोंने प्रेम किया उन्हें मालूम है कि ये सवाल नहीं है ये मेरा प्रमोशन है टेस्ट किसलिए है कि मैं प्रमोट हूँ मैं आगे बढ़ू इसलिए जवाब कई जगावों पे ज़ाँ सिखाये जाते हैं किसलिए टेस्ट पे टेस्ट बहुत देते हैं इस स्कूल ने समसे बड़ी प्रावम जब समने में बच्चे को डाला रोज एक टेस्ट होता है मैं कौँँगा बहुत बड़ी हा स्कूल है जो रोज हमर दे और रोज टेस्ट ले मुझे इससे स्कूल बहुत अच्छे लगते है संजमारी है टेस्ट पे टेस्ट पे टेस्ट आए दिन कान खेंजे जा रहे है तुम्हारे यहां का गलती तुम्हारे यहां गलती तुमने यह किया तुमने यहां मिस्टेक करी रोज रोज लेकिन थोड़े दिनों के बाद बच्चा इंजॉय करना शुरू करता है अब उसे हवा लगना शुरू हो जाती है टेस्ट की या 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 मैं क्या शररिक बात भी कह रहा हूं और इसी का एक आत्मिक मतलब भी है टेस्ट दूर दूर को ऐसा रास्ता बनाओ नए नाम का तुम्हारा नए नाम ये है कमरे में जब आइस्क्रिम खा रहा हूं मुझे बता दीजेगा हो सकता है नए नाम चाहो मुँ ना खुले इतना भी कि जलेबी मुँ में डाल दें यानि हलिलुया बोल दें माफ करना ऐसे बोल रहा हूं अरे हलिलुया क्यों निकल दी मुँ से अरे दोस्त अभी तुम्हारी टेस्ट अजमाईश नहीं हुई जब तक खेजे नहीं जाओगे ना दोस्त जब वो प्रोसेस गुजर के निकलता आदमी तब आंके भटा सी खुलती है तब उसे परवा नहीं पास कौन बैठा है उसे तब के वाल ये दिखते है बस अब मैं तो हाद उठा के धन्यवाद दूँगा मैं तो धन्यवाद दूँगी मुझे परवा नहीं आसपास की जी इसके जीवन में कुछ हुआ इसके जीवन में कुछ काम हुआ इसलिए इसका मुझ खुल रहा है ये कोई बासी पकोड़ा नहीं है सेट साहब का कल के समोसे बासी रखे हुए याँ पे तो ऐसी कल के समोसे नहीं आते है चर्च में मिटिंग के लिए तुम्हारी भाशा मैं कह रहा हूँ उनमें तो बद्वू आती है लू के सड़ने की लेकिन तुम हो ताजे जिनके पास वर्शिप है आज के मौसम की कितनी प्यारी बात जिस जगा अजमाईश हुई वो ही पहाड़ बन गया सिहासन वहीं से फिर अथारिटी मिली टेस्ट के बाद पिर जिन्हों ने टेस्ट लिया बुलाते हैं एक टोपी पनाते हैं गले में एक मेडल डालते हैं हाथ में एक रोल्ड पेपर पकड़ाते हैं होता है नहीं इसे कहते हैं कॉन्वोकेशन एक लपेटा पत्रा और आज भी एक लपेटा पत्र है आज भी एक कन्वोकेशन है आज भी एक टोपी है जो खुरावरे विश्वासी को पहनाएगा एक निया बस्त्रा एक नई टोपी and a book and authority you have a right to practice in this field कि तुम इस फील्ड में शेत्र में काम कर सकते we accept you amongst us हम तुमें अपने में एक मानते हैं from today आज से तुम प्रमानित हो दुनिया में जाओ and practice this what you have learned और इस चीज़ को जो तुमने सीखा है इसकी practice करो with full authority we have confidence in you we have taken your test हमने तुमारा भरोसा है तुम पे हमने तुमारी परिक्षा ले ली है अब ये कोई मुन्ना भाई MBBS नहीं है चर्च में माफ करिएगा मैं दिसी बाशा में बोलता रहता हूँ बीच बीच में चर्च में और believer में और rapture के लिए मुन्ना भाई MBBS वाला सिस्टम नहीं चलेगा मुन्ना भाई MBBS वाला सिस्टम rapture में नहीं लेके जाएगा उसके लिए एक तरीका है खुदा ने एक जनुवन तरीका रखा और वो है एक अजमाईश और जहां अजमाईश वहीं पे उत्थार और एक सिहासन आएए थोड़ा मैं आगे बढ़ूँगा आपके साथ आएए थोड़ा मैं आगे बढ़ूँगा आपके साथ अगले दिन से वो थोड़ा साल लंगडाने लगा वाई यू उसको एक बहुत इकीस पर्ष मिल गया था दूज से दूज ने वास्विक्दाय में उसे छुआ था और उसकी जो नस थी वो सुकडी थी इसलिए वो थोड़ा लंगडाता था बढ़ो जब किसी ने उसे पूचा तू अब क्यों लंगडा रहे मेरी मुलगा तूज से उचकी है मेरी मुलगा तूज से हुरी है but I thought he came in the evening time and went away when he went back in the cloud no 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 throughout this night he's here for the royal seed of Abraham for every believer catch him in prayer hold him tight and don't let him go and I'll not let you go until you bless me it's enough he said what's your name my name is Jacob he said from today you are no more Jacob officially birthright is yours don't ever think you stole it now today I give it to you and I speak your blessing in a name you are no more Jacob your name is Israel you have brought 12 stars because by that time 11 stars had come and the 12th one was coming he was bringing a zodiac he was bringing the stars and he was the father of them he said you are Israel as a prince you have rulership authority I want to ask you something after receiving that name what must be the feelings of Jacob what about that fear of Esau he must have got up and said let Esau come I've already met somebody bigger than Esau and now I know I didn't even have faith for divine healing but after this experience my faith is lifted up to a level I never knew before let anybody come I'm ready to meet him what did he receive authority rulership or shahsan a throne iksehasan can you see that what did Abraham receive Abraham ko kya mila a throne iksehasan rulership shahsan the place of test became the place of authority parikshaka sthan ban gaya adikar ka sthan let me go a little further with you let us pick up another character I am ek or charitur ko thayen do you love these characters of the bible kya aap in bible ke chariturho se plame karate hain we are picking up another character brother tonight ajatri mein ek or charitur thayra hain and this boy's name is david amen and this boy's name is david he is the littlest one among all his brothers who amne sare bhaayiho mein sabse chota hai but he is the chosen one par wo chunawa hai when samuel came he took that anointing oil and poured it on this boy's head and poured it on this boy's head he knew from that day i am anointed for a throne i will receive a throne i have been chosen to receive authority ki mein adikar pahun to receive rulership shasana adikar pahun though saul is the king but god has anointed me par khudavah ne mujh abhishek diya hai above my fellows that i rule this israel ki mein israel ka raja hoon god has given me that throne khudavah ne mujhah wohh adikar diya hai so let me tell you mein apko بتana jata hoon just before the throne came there came a last test ek antim parikshahi and i call it ziklak test and i call it ziklak test and i call it ziklak test i love that chapter when david was in ziklak with his wives with his church who were david's church all had left south denomination voh sahab jinao ne shawul ki denomination ko chhoda tha all had left south den colliding system voh sahab jinao ne shawul ki nukuli vah tantra ko chhoda tha what happened after that kya ho ho uske baad on other side dousri taraf shawul is seeking a witch of indor shawul toh pichhe jara hai ڈhun raha hai ek indor ki bhut sudni ko protestants unite in with a witch protestant joh hai wohh ek chudail ke saath sambandit ho raha hai a catholic church a catholic kalisya ke saath the great head lord wohh mahanveshia a crystal geysa a crystal geysa a crystal ko kaach ko dhekhane wali hai kaach ki gendh ko dhekhane wali are you understanding kya aathe semaj raha hai that's where saav went ye wohh jagaati jaha shawul chala gya in the very next chapter par agle hiya dihaay mein the philistines fought with saav philistiyo ne shawul se yudh kiya a type of armageddon ek and mugheddon ki taswweer where beast and his power is killed jahaan pat pashu ar uski saam art maar di jati hai david didn't fight with them daoud unse nahi lala david had his own battle david was not an armageddon there david wahan par armageddon mein nahi tha with saavul shawul ke saat but david before his throne had his own fight par david apne sihasan pe aane se pehle apnei khud ki ladaai lada hai read the chapters carefully jyanpur waga dihaayon ko padhe the philistines wanted to involve him philistiyo usko bhi shamil karna chaathe thae but somebody said par kisi nahi kaha nahi nahi aisa mat kar at one time he was an israelite ek sami toh he israeli tha happily he was excluded from philistines ahram se woh philistiyo ushe dour kar diya gya if you read the bible carefully agar ab jhanpur wok baible ko padhe so now to phir ab he comes to a place finally in his life he is a fugitive from saul he is moving from mountains to mountains as a refugee a lot of people joining with this man and some very good mighty gentile warriors some very good mighty gentile warriors become a part of his army ready to bring him a fresh drink you know the story you know the story but now arandwar came a day in his life when he came to a last destination his last peak his last test what happened at the place let me turn with you in the bible please and turn with me in your bible to the book of first samuel chapter 30 30th chapter we are reading from verse 1 and it came to pass when david and his men were come to ziklag on the third day that the amalekites had invaded the south and ziklag and smitten ziklag and burned it with fire and had taken the women captives that were therein they slew not any either great or small but carried them away and went on their way notice that test notice that test it was not to kill just to bring them a captive for a little time so david and his men came to the city and behold it was burned with fire and their wives and their sons and their daughters were taken captives what happened what happened and took their families and took their families captive they didn't kill them but took them captive and the whole city was burned and david is seeing what's happening here and david is seeing what's happening here and david is seeing what's happening here how the families are taken captive by these amalekites then david and the people that were with him lifted up their voice and wept until they had no more power to weep and david's two wives were taken captives ahinoam the jezreelitis and abigail the wife of nabal the camelite what happened their families were taken away and david was greatly distressed for the people's pick of stoning him because the soul of all the people was grieved every man for his sons and for his daughters the test came to such a limit his own people who were following him now wanted to stone him kill david he's not really a leader he's a useless man are you understanding when david was brought to this place even his own people started hating him it looked that he lost confidence of his people now nobody is with him oh brother what a test he's left alone let me show you something but david encouraged himself in the lord his god he encouraged himself how must have he encouraged himself remembering the former dealings remembering the former dealings remembering goliath remembering his shepherd life remembering how he slew the lion how he slew that bear remembering those previous exploits he's remembering how he won those battles and he started thinking let everybody leave me but i know one thing i am anointed i am anointed for that throne and i will receive it anyhow and i will receive it anyhow he encouraged himself he started remembering that day when samuel brought that horn and put that oil on his head and he started remembering that day and he got anointed and he got anointed and he started remembering that day and he killed goliath he started remembering was there anybody with me at that time no one then if everybody says you are useless let them God allows a minister and his ministry to fall down to a place where everybody says he's useless it's then that God steps down and crowns him I am quoting from the message so remember that brother then when he encouraged himself he knew my family is gone not always God will help me to bring my boy back to bring my wife back back to Ziklak I am the seed of Abraham I will fight the battle what had happened brother everybody was shouting kill David kill David David was in prayer he started smiling he started remembering the former days he started remembering the former campaigns and he was ready for another move for another move mummy mommy home all the time everybody is sick everybody is even having strength to get up and make some tea or milk or a toast किसी में भी इतनी ताकत नहींगी कोई चाय या कोई मिल्क या दूद या टोस बना ले कुछ दे दे ऐसी स्थिती थी जब मैंने देखा जब मैंने देखा कैसे हाँ पिछले पास्टर मेरे पिता जी उन्होंने अपने आप को प्रोथ साहित किया उन्हें का इस समय के लिए है अमने दूआ वांगी और धीरी चीजए अच्छी होने लगी चीजए ठीक लाइन में आने लगी है कभी-कभी ऐसा होगा कोई होगा नहीं आपको प्रोथ साहित करने के लिए आपको अपने आपको ही प्रोथ साहित करना पड़ेगा नोबड़ी थीजए अपने आपको प्रोथ साहित करना पड़ेगा नोबड़ी थीजए अपने आपको प्रोथ साहित किया वो पिछले केमपेशनों को याद करने नगा उसने कहा इससे कोई फरगा परता कि क्या कुछ होआ जिकलक में पर मुझे याद आता है कैसे गोलियत मारा गया कैसे मेरे खुदावन मेरे साथ थे कैसे उन इस्त्रियों ने वो गीत गाया था कैसे मैं अभी शिक्त हुआ इस नभी के दौरा और मैं चानता हूँ एक से आसरे जो मेरे इंजारी कर रहा है इससे को इपरक नहीं बढ़ता कुछ भी हो मैं जीतुंगा कोई मेरे परिवार को ले जाने ही सकता तो मुझे पत्र मारना चाहते है टीक है मार दो पर मैं भी तुम्हारी एक मातराशा हूँ अब वो दूसरा चुप हो गया देखने के बाद क्या कहना चाहते हैं आप ये कहना चाहता हूँ उठो येस लेट्स गो आओ हम चलें वी आदसीन अब अबरहाम हम अबरहाम का बंच है वी फाइट फॉर आवाइबस अब जिल्रें हम अपने बच्चों के लिए और इस्तरियों के लड़ेंगे लट्स फाइट इस टेवल आओ हम इस शडान से लड़ें लट्स फाइट इस अमलेकाइट इन अमलेकियों से लड़ें बाद ने कहा खुश तो बहुत जल्दी हो जाते हो ये बता वो हैं कहां पे तुम्हें कुछ आइडिया है तुमने कहतो दिया मुझ खोलके कि चलो लियाएं कुछ मालूम है कोई कंपस है कोई तुम्हारे पास तरीका है उन्हें का हाँ है आईए मैं कंपस दिखाऊं आपको वाश सेवन सेज साथ बहै दे कहती है तुम्हें तब दे हैं याजएक से का आपको मेरे पास ला मेरे पास व़ो ओरीम और थुमीम ले गया मेरे पास वो बारा पत्तर ले के हो लेट में इंक्वाइर मैं पूछ हूँ मिर से पहले एक आया था जिसका जवाब खुदा ने किसी से नहीं दिया लेकि मुझे मालूम है मेरा जवाब होते है I know मैं जानता हूँ एक में जानता हूँ I know मैं जानता हूँ एक नवु अता जोगी I know God will disclose the way I don't know it Bring me the iPod Get me those breastplates Get me the dream and thumim I know We don't have the Google We don't have the compass We don't have the compass But you have something greater than that The high priest's dress Amen Maya Jaka Maya Jaka He brought the word In the test He brought the word In the test What did Brubb Aram say? Brubb Aram say The Urim Thumim today Is the Bible Urim Thumim Today is the Bible He brought Bible in his test He welcomed the iPod In his life But Brubb Aram said If you want a revival If you want a revival Welcome the word Wachan का स्वागत कीजे Bring the iPod Bring that all in New Testament Us purane Uninium Go le ke a yi Bring Newim and Thumim Urim and Thumim Go le ke a yi There will come the Shekinah There will come the Amber light There will come the fire There will come that cloud There will come that dust Say the Lord Oh my Hallelujah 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 Thank you Jesus We have that Urim and Thumim We have the 1180 tapes We have the 1180 tapes We have the rainbow We have the Dusty of the Lord I want to show you I want to show you I want to show you And Abhiata brought thither The iPod to David And Abhiata brought the iPod Kodawad के पास ले आया मेरा मतलब कहने का ये है ये इपोद साउल के पास नहीं है क्या Maand you घर जाके Bible ध्यान से पढ़ना साउल उसमें जिन्दा था और अपने राज में राज कर रहा था ये इपोद जो की main राज में होना चाहिए था से हटके जंगल में कैसे पहुँच गया इसे तो मंदर में होना चाहिए था ये यहां कैसे है जिकलाग में इपोद जिकलाग कैसे पहुँच गया दोस्त कोई था जो से लेके आया क्योंकि साउल का उससे कुछ मतलब रहा नहीं कोई लास्ट जी जो हम साउल की सुनते हैं वो एंदोर की भूठ सितनी से ये कहता है ना ख्वाब से ना नभी से ना उरिम तुमीम से यानि उस इपोद से मुझे कोई जवाब मिल नहीं रहा तो इपोद का मतलब उसके जीवन से तो खतम हो गया आपकी समझ मारी है अब किसके जीवन में मतलब रहेगा तो इपोद ट्रैवल करा दिनोमिनेशन ने उसे रिजेक्ट किया देख मैं दुआर पे ख़ड़ा खट गटाता हूँ बट वेर दिद इपोद गो अरो आपोद का गया तो सम फ्यूजिटेव्स बट वागोगे बास यह बरा बट बट गट शीवन है सिखलग में दर दुआरव रुसका ने चाथी योड़ां में बत जहल का ए पितल की रौशनी वो अपने प्रतिन दित्वो को देख रह रहे है यह द्द जहल का है सिघर को देख रहे है वो उसे बोद के लावारती है क्या मामेन बोल सकते हैं उसे बोद को लेकिया और उसे बोद को लेकिया उसने अभियतर की मदद नहीं मांगी तुम पूछो दाउद जानता है आज मेरी दुआ सुनेगा यहाँ वर्शिपर किसी मदधेस्ट को नहीं टटोल रहा ब्रदर आप मेरे लिए दुआ करें सिस्टर जब आप दुआ करती हैं आपकी दुआ खुदा जरूर सुनेगा अरे एक शरम से मर मिटो मैं क्या बोला शरम से कर जाओ यहाँ वर्शिपर यह नहीं कह रहा अभियतर तुम यह आ जखो एपो तो तुमारा है तुम पूछो मांगो हमार लिए पूछो ना वर्शिपर निव अपासक जानता है तोड़े माई प्रेए तुमारा हमारी परिक्षा हुरी है और मैं जानता हूं मैं दुआ माँँगा और मेरे प्रभू उत्तर देंगे एमें तब यहोव दाउद ने यहवा से पूछा अभियतर ने नहीं देविद डाउद ने सीदे सीदे शल आ पर्शिव आफ्ट दुम शल आ ओवर्टेक देम क्या मैं इस दल का पीछा करूँ क्या उसको जा पकड़ूँगा और उसने उसका उससे कहा किसने किससे कहा बनी सर्दूत ने अपने उपासक से कहा पीछा कर मैं भी वही सोच रहा हूँ तो तू सोच रहा है दिस जस जस पासिंग फेस दिस जस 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 आ टेस यह फैल गुजरने वाला चरण है यह मात्रिक परिक्षा है तेला परिवारा में शखेले नहीं खोया है I'll answer you मैं तेला उत्तर दूँगा I never answered Saul He's dying in Armageddon वो दर मगेदन में मरना है but this fight is for your promotion this is your last peak this sick lug is a fight I will exalt you जिसमें मैं तुझो उत्ताउंगा अब ही लोग लग रहा है कि तुम में मूँ पिटा लुटा पिटा रोयाद राख लगा है बैठा है वोदे चिंता मत कर Behold the lion of the tribe of Judah He has prevailed He gave a revelation of the abstract if I can preach it tonight to that believer उसने उस फराद का प्रकाशन उस राहत्री अगर मैं पचारगर पाओ उस विश्वासी को दिया विश्वासी को दिया विश्वासी को दिया विश्वासी को दिया He had situation and control परिस्थिती अब उसके नियंदर्ण में थी Yes जी हाँ You I said you controlling situations मैं करो आप हाँ भी परिस्थित्यों का नियंदर्ण लेते हुए You are not a slave in Ziklag You are the royal seed of Abraham Shall I pursue Lord क्या मैं पीछा करूं प्रभू शैदेक उफास की मीटिंग में ये कहा होगा एपोज से पूछा होगा जवाब आ गया Pursue पीछा कर For Thou shall surely overtake them च्यूंकि तो निर्षा है उसको पकड़ेगा Next line Can you put that verse brother I think that's verse 8 Thou shall pursue तू उसका निश्य पीछा कर For Thou shall surely overtake them क्यूंकि निश्य तू उसे पकड़ेगा And without fail recover all All that thou givest me father I have lost none Jitने पिता आपने मुझे दिये मैने उन में से एक को नहीं खोया Save the son of perdition That was no part in me Jiska मुझ में कोई हिस्सा नहीं But I know I will recover all All of that face brother The minute God gives a promise He starts making a way for that promise Amen Amen Jis shan Khudavan एक वाइदा देते हैं तो वो वाइदे के पूर्ती करण के लिए एक मार खोलने लगते हैं Sमझे Amen यह है समझने की बात Alleluia आपको तो मालूम नहीं वो कहा है खुदा ने कह दिया बाढ़ कर पीछा Amen तो निश्चे सब को छुड़ा ले आएगा Yes दाउद विश्वासी है प्रासना से उठा उना चलो अब चलो Amen Alleluia यह लड़ाई हम अपनी बीवी बच्चों के लिए लड़ते हैं इन्हे लेके आएंगे वापिस Amen Last campaign Before rulership was for a family आखरी campaign अधिकार से पहले अधिकार प्राप्ती से पहले वो परिवार के लिए था Are you understanding? क्या आप समझ रहे हैं? Notice the results God करिए परे नामों में आज एक दूसरे को कही तरह दो मत देखो कौन आमीन कर रहा है कौन नहीं कर रहा है मैं देखना मैं सभी कर रहे हैं Amen लेकर अब देखो आप और खुदावन Yes Amen The minute God said जिशन खुदा ने कहा Go on, pursue जा पीछा कर God started making a way खुदावन ने मुर्दमार खुलना चालू कर दिया अब पर्शू करें तो कहां करें? That's right कहाँ जाए North, South, East, West कहाँ जाए मैं तो मालूम ही नहीं हो कहा है अब इक रॉष्णी है Amen लोग लीड करेंगी Hallelujah But David pursued He and 400 men दावत तो 400 पुर्शों समेथ पीछा किये चला गया For 200 abode behind परंदू 200 पीछे रह गये Which were so faint जो ऐसे ठक गये थे That they could not go over the brook बसोर कि वो बसोर नाम ना लेके पार ना जा सके 200 इतने ठके हुए थे उनसे चला भी नहीं जा रहा था तो 400 जिनके पास को जान थी उनने ठके हुएं से का बैठो तुम्हार ले हम लड़के आ रहे हैं Amen तुम यहां बैठो You see a brotherly kindness kind of thing If you can't fight it अगर तुम नहीं लड़ सकते वो दोसों जो इतने ठक चुके कह रहे हैं हमें भी हमारे बीबी बच्चे छुडाने हैं लेकिन हम अंदर जान नहीं रही उनना तुमारे बीबी बच्चे हम छुडा के लाते हैं Amen अपने भी और तुमारे भी Yes थोड़ी बहुत जुतनी जाने हम लगा रहे हैं आज Amen अब ये अगुए हैं कह रहे हैं चलो इन्होंने कुछ देख लिया है Amen अब हम इनके साथ चल पड़े हैं Amen Hallelujah सुनिया आप अब रास्ता देखिये कैसे तैयार हुआ And they found an Egyptian in the field and brought him to David अब चलते चलते उन्हें एक रास्ते में एक मिस्री मिल गया उनको एक मिस्री पुरुष मैदान में मिला And gave him bread and he did eat and they made him drink water उन्होंने उसे दाओद के पास ले जाकर रोटी दी और उस उसने खाया उसकी खूब खादरदारी करी भाई And they gave him a piece of a cake of figs And two clusters of raisins And when he had eaten his spirit came again वो भी बिचारा ठका हुआ था Came again to him For he had eaten no bread Not drunk any water Three days and three nights पेर उन्होंने उसको अंजीर के ठिकिया का एक टुकड़ा और दो गुच्छे कुश्मिश दिये और तब उसने खाया तब उसके जी में जी आया उसने तीन दिन और तीन रात से ना तो रोटी खाय थी और ना पानी पिया था पहले तो उसे रिवाइव किया पिला खिला के थोड़ी जान डाली जब थोड़ी जान आ गई कहे बेटा इदर आओ आओ दाओद के पास And David said unto him To whom belong is thou तब दाओद ने उससे पूछा तू किसका जन है And when start thou And he said I am a young man of Egypt उसने का मैं तो मिस्री जवान हूं Servant to an Amalekite और एक Amalekी मनुष्य का दास हूं दाओद के कान ख़़े हो गए सही आदमी मिला And my master left me और मेरा मेरा मालिक मुझे छोड़ के चला गया Because three days ago I fell sick I gone I fell sick क्योंकि तीन दिन हुए मैं बिमार पढ़ा उसे यह नहीं नहीं वालूँ कि तुझे बिमार किया किसी और ने Yes Hallelujah Amen तीन दिन पहले जब यहां दाओद जिकलाग में दूआ कर रहा है उसी समय एक वहां बिमार पढ़ रहा है राष्टा वहीं से तयार होना शुरू हो गया प्रदर एक आफिस में पहुँचोगे जब कोई तुम्हारा जानने वाला नहीं वहां एक आएगा अरे आप किसे खड़े हैं आपका काम नहीं हुआ बताई क्या आपको लगए ये कौन आगया मेरे काम बनाने के लिए भाई ना मैंने जानता हूं ना ये और सिन में था वो इनकी फाइल थी यापर सोचा कि आगे बढ़ जाएगी कहा है कौन ने क्लर्क आईए मैं आपके साथ चलता हूं अरे सुनो भाई इनकी फाइल है से मिलूँगा बहुस ये थानका केस अरे अच्छा ही तो बहुतना पुराना हो गया सर आपके आफिस में थी उसने डाट मारी जाड मारी हो उस क्लरके इतने जिन से फाइल पढ़ी है तो मेरे पास लेकी नहीं आए और से फाइल बढ़ाने के संजमारी है आपके अब पहुँच गई फाइल सीथा बॉस के पास उनने का इनका मुकदमा अभी खारिच किया जाए इनका ये जवाब है और आप खड़े देख रहे है यार ये कौन है ये कौन आगया ना मैंने जानता हूँ ना ये मुझे जानते हैं उनने कहा हो गया सर आपका काम बोलते हैं हाँ चलो सर थैंक यू आप जा सकते हो मैं को अपना दूसा काम ता मैं करने जा रहा हूँ ऐसे कई दूथ पैदा हो जाते हैं तुम्हारा एड्मिशन मैं कराता हूँ आओ समझमारी आपके तुम्हारी फाइल मैं बढ़वाता हूँ आगे समझमारी है असल मैंने सोचा इतना लून मिल तुम्हारा लून चोड़े चीज़ छोड़े लोग आओ कागास को लगे तेल आओ इतर लो ये पकड़ो लू तुमारा है खुदावन ऐसे अजीब और गरीब तरीके से रास्ते तैयार करने शुरू कर देते हैं और आप खड़े देख रहे हैं हक्का बक्का उपर से मालिक कहता है सुना आपने मुझे देखो मुझे खोजो काम तुमारे बेटा पीछे पीछे चलेगा हर डेस्क पे पहुँचोगे तुमसे आगे खड़े वाला कहेगा सर मेरी फाइल उन्हें कहाए आपकी ये इंकम्प्लीट आपका ये हटिये आप एक लाइन में खड़े हैं बड़ी लंबी लाइन ओहो मुझे माँ जाना गर्मी आए हाए खड़ावान तब एक के वाले तलना शुरू है आपकी ये खामी आपकी ये खामी आपकी ये खामी जाब भरो अभी आना पांच मिनट के बाद आप पहुँचे हाँ जी लाइए आपका अच्छा ठीक है आप बताईए हो गया आपका जाईए अरे जब आप पहुँचे लाइन नहीं जब आप चले गए लाइन वहां से यहां तक ये कौन है किसने छोटी बातों के दिन को तुछ जाना है दोस्त मसीहात की सबसे बड़ी बात ये है ये रोज मर्रा दिखाई देती है रोज खुदावन मैं रट रट के इस सबजेक्ट को पागल हो गया हूँ जब आप और धर्मों में जाएं तो वाँ किताबों पे मूर्तियां लगा देते हैं किताबों में धूब लाना है आए किताब तु कितनी महान गरंत है मुझे याद हो जा यह बक्वास खुदा से बुद्धी मांगो जो बिना उलाना दिये उन्हें जो मांगते हैं बुद्धी देता है पापा ये याद नहीं हो रहा वो तब याद करवा देते हैं लो तुम्हें याद करने कुछ तरीके बताते हैं एक पोयम बनाओ पोयम के शब्धों में तुम्हें ये पूरा परगराफ याद हरे हा एख लफ किताब जो इतनी मोटी थी इतनी बन गई याद हो गया एकजाम पहुँचे यहां रखना यह सारी चीज़ें जो आपको बोल रहा हूं यह होंगी हुई भी है और आगे भी होंगी हाँ क्या हवा से लोन गिरते हैं? हाँ हवा से गिरते हैं हवा से घर मिलेंगे? हाँ हवा से मिलेंगे अगर खुदा ने कह दिया दे दिया तो खुदा ने किसी को बुखार चड़वा दिया एक मिनट किसी को बुखार चड़वा दिया यहाँ एक विश्वासी ने दुआ करी एक को बुखार ही चड़ गया तो मालिक भी कितना बड़ी आदमी है उसना अपने बुखार किया सेवा कोई छोड़ दिया अमले की था ना इसलिए, इसराली होता तो नहीं छोड़ता, अब उसे ये नहीं वालूं जिसे मैं छोड़ रहा हूँ, वो मेरी मौत का करण बनेगा, समझ मारी है, बिमार पड़ा, बिमार है बेशकूफ आदमी बिमार, हर वाद बिमार रहता, चल, तीन दिन पहले सर मैं बि रहता, उनना लोग खाओ प्यों और खाओ, आंके खोलो, अब बताओ कहा है, आपकी बास समझ मारी है, I want to show you the place of test, मैं आपको परिक्षा का स्थल दिखाना चाहता हूँ, मेरे स्वामी ने मुझे तीन दिन पहले छोड़ गया जब मैं बिमार पड़ गया था, अरे छोड़ना था, क्योंकि उसी दिन एक दूआ हुई थी, Amen, We, अब बता रहे हो, we made an invasion upon the south of the Charitites, and upon the coast which belonging to Judah, and upon the south of Caleb, and we burned Ziklag with fire, हम लोग ने करेतियों के दक्षिन दिशा में, और यहुदा के देश में, और कालेब की दक्षिन दिशा में चड़ाई की, और सिकलक को आग लगा कर फूग दिया था, Confirmed हो गया दाओ, सही आदमी विला, बिलकुर, यही थे, जन्हों ने कांड किया, Very good, and David said unto him, Daud ने उससे पूचा, Canst thou bring me down to this company? क्या तू मुझे उस दल के पास पहुचा देगा? बस पहुचा दे, बाकी हम अपने हाप कर लेंगे, And he said, Swear unto me by God, that thou will neither kill me nor deliver me into the hands of my master, and I will bring thee down to this company. उसने कहा मुझसे, खुदा किशी यह शपत खा, कि तू मुझे ना तो प्रांड से मारेगा, और ना मेरे स्वामी के हाथ कर देगा, तम मैं तुझे उस दल के पास पहुचा दूगा. मेरे पूँ थोड़ा favor चाहिए, मेरे बारे में यह किसी को बताना नहीं, लेकिन अब मैं तुम्हार साथ यह काम कर दूँगा, तो मैं ले चलता हूँ उनके पास. आ गया जवाब? कहा है वो? अब यह बताएगा. आ रही है समझ मैं? यह हैं तरीके खुदा के. हमारा खुदा जिंदा है. अपने लोगों जब जवाब देता है न हमारा प्रभू? ऐसे तरीकों से जवाब उभारता है प्रभू? सामने देखिये क्या हो रहा है? And when He had brought Him down, behold, they were spread abroad upon all the earth, eating and drinking and dancing because of all the great spoil that they had taken out of that land of the Philistines and of the land of Judah. तो किस जहाँ से दाउद ने देखा होगा उन्हें? एक तीले के उपर से. जब नीचे देखा, फैले हुए हैं साब. इनमें जशन मच रहा है. आरे ये संजना आपके? And now, the test will turn into possession. आप परिक्षा कब्जे में, हक में बदल जाएगी. किस समय लाई शुरू हुई? And David smote them from the twilight even unto the evening of the next day. इसलिए दाओद उन्हे रात के पहले पहर से लेकर दूसरे दिन की सांज तक मारता रहा. शाम से शाम. It started in the evening time. ये चाल हुआ सांज के समें. And went till the next day evening time. और अग्ले दिन के शाम के समें तक. And that was a great day. And there escaped not a man of them save 400 young men which rode upon camels and fled. यह था कि चार सो जवानों को छोड़ जो उटो पर चड़कर भाग गए उन में से एग भी मनुष्य ना बचा. And David recovered all that the Amalekites had carried away. And David rescued his two wives. And there was nothing lacking to them. Neither small, nor great, neither sons, nor daughters, neither spoil, nor anything that they had taken to them. David recovered all. Amen. वरन उनके क्या छोटे, क्या बड़े, क्या बेटे, क्या बेटिया, क्या लूट का माल, सब कुछ जो मले की ले गए थे, उस में से कोई वस्तू ना रही जो उनको ना मिनी. क्योंकि दाउद सब का सब लोटा लाया. चाहे बेटा हो, चाहे बेटी हो, चाहे पतनी हो, चाहे मालस बाब हो. David recovered all. दाउद में सब छोडा लिया. All that thou gavest me, सब कुछ जो आपने मुझे दिये, I will in no wise, I mean, I've lost none. मैंने उनमें से एक को भी नहीं खुए. Save the son of Perdition. विनाश के पुतर को छोड़. But they are all with me now. Are you understanding, brother? What happened? The test turned into a victory. What's the next event after that? After winning that battle, he started sending presents to the various places in Israel. In the very next chapter 31, sit down please. The Saul dies. Come 2nd Samuel chapter 1. Some messenger tells about Saul's death. 2nd Samuel 2. David comes to Judah. And David is made a king. Do you see something? Just before he received the throne, he passed a test. And that test made a way for him to come to his throne. And that test made a way for him to come to his throne. Are you understanding, brother? My sister? After that test, the throne came. And from that day, he started ruling in Israel. The time is flying fast. But I'm going to close up with a few more. I can show you some others, but I'll just jump over. I just showed you Christ. I have shown you something, but I will continue. I will show you about the Messiah. How he died on the cross. And that same mountain became a way for his throne. Can you say amen? That place of temptation became the place of authority. Let me come to our seven little man today. Our Abraham, our brother Branham, in his life, he also came to a last mountain experience. And when he came to that experience, when he was having that pain, when he was having that gastritis, and Dr. Ravensworth said, nothing can be done. Suffered for 42 years. Then God said, come to the Catalina mountain. And when he went there, the first thing he saw, that squirrel had died. What was the voice? Your enemy is dead. Follow the message. What was the first experience? You have possessed the gates of your enemy. What happened? He's mashed it. With his feet. With his feet. And the voice said, Your enemy is dead. Next day. Three days journey. And what did he find? A dove is there on the mountain. Giving him a sign. The test is over. On the wings of a snow-eyed dove. On the wings of a snow-eyed dove. God sent his pure sweet love. God gave me his sign. The test is over. I mean your disease is finished. I mean your disease is finished. And on the third day. Which is the last day. He saw that eagle flying. What was that? I'll ride the trail again. That was the last mountain experience. What will happen in that trail? When the enemy comes in like a flood. The seed of Abraham shall possess the gates of their enemies. Abraham, Abraham's words will prevail on the enemy's feet. That same spoken word. That made a ram. That provided a grizzly bear. That provided a caribou. That provided a caribou. Caribou. Provided a caribou. That created the squirrels. That created the squirrels. That same sister Hattie's two sons. That same word with rice and power. For the royal scene in this hour. And I want to show you. There's a temptation for the bride. But the place of your temptation. Becomes the place of your ascent. And what do you become? Kings and priests. What do you receive? Authority. Rulership. Amen. I know you know this. But I'm just quoting from the Bible and the message. But I'm just quoting from the Bible and the message. I'll keep thee from the hour of temptation. I'll keep thee from the hour of temptation. Which shall come upon all the world. To try them. That dwell upon the earth. The temptation will come as follows. The ecumenical move that has started on what seems such a beautiful and blessed principle. Fulfilling Christ's prayer that we all might be one. This is to say that we all are one. Become so strong politically. That she bears pressure upon the government. To cause all to join with her. Either directly. Or through adherence to principles. Inacted into law. So that no people will be recognized as actual churches. Unless under direct or indirect domination of this council. I will understand. This is how the temptation would come. This is how the temptation would come. You are church? Yes. You are registered? Yes. You have registered renewed. Renewed. What kind of thing? One extra clause is. You are with this society. Are you understanding it? That you are saying? We are ready. Provided you are ready. You are ready. And if you can't do it. We will be ready. We will react. That's why it is a lie. My brother here. Here. My brother here. My brother here. This place is an old thing. My brother here. The jelly. The wohjy. The JJ you the hilti. है ऐसे विश्वास से बाद बनेगी नहीं हाँ बेखते मिटिंग में सुनते है अरे बेटा वो घड़ी आ रही है यूँ शिटक क्या लग कर दिये जाओगे लिटल गुरॉप्स विलूज चाटर चोटे चोटे जुन जो है अपने अधिकार को खो देंगे उनके स्वभागे जो है एक्सेक्टर विबिन विबिन बाते है अदी जब तक क्यो अपनी तमाम जमीन और प्रॉपटी और आत्मिक अधिकार लोग के लिए रिच्खो देंगे सच्मारी आपके for example I've read this many times before but I've read this many times before but I've read this many times before but I jump for that as this pressure increases and it will it'll be harder to resist ये कठिन हो जाएगा इसका सामना करना for to resist is to lose privilege क्योंकि इसका विरोध करने का मतलब अधिकार को खोना एक पांच अभाता हुआ आएगा तुमसे ये थोड़ी न का कि अपना मैसेज प्रचार मत करो अपनी मिटिंग जो ले रो लेते रहा हूँ अपने प्रचार करते रहा हूँ अप तुम तो बेवकूफ हो शंबू दादा की सुन लो कुछ नहीं करना इसका एक काड लेना है केवल इसका आपने एक मेंबर बनना है यह कानून का पेट भरना है बस कि आप इन संस्थाओं के साथ जुड़के हो जाओ इनको क्या परवा तुमारी तुमने जो प्रचार करना है वो ही करो हम मसल में एंड टाइम मैसेज रखो किसने मना किया समझ में आरी है आपके हम असल में जो मैसेज प्रचार करते हैं वो इनके विरोध में है अरे यार यह बेफ़पू बैटे ने कोई मैसेज है मतलब नहीं तुमने जो प्रचार करना करते है रो बैट कार्ड ले लो टिकेट ले लो इनके साथ मतलब तुम इनके साथ जुड़के हो गए तुमारी मीटेंगे जैसी चल रही थी चलती रहेंगी नहीं हम अप्तिसमा येश्य मुसी की नाम देते हैं रहे देते रहो किसने मनागे हम कड़े हैं तुमारे लिए देखो खुद आकाद भेजा हुआ एक ये सोचेगा बेफकूफ उसना में कौन सोचेगा ये बेफकूफ पादरी मैं नभी के सद्धान पर बोल रहा हूँ कई चर्च के लोग आएंगे पास्टर के पास पास्टर कर लो क्या प्रॉब्लम है आई समझ में खाली एक काड तो चाहिए जैसे आधार मना पैन मना ऐसी चर्च चलाने का एक काड है वै चर्च तो अपना ही है चलता रहेगा जैसी मीटिंग चल रही है चलती रहे और आप देख रहे हैं बड़ा मैं यही कि तो देखने के लिए इंतजार कर रहा हूँ कि तुम उस समय करोगे आई समझ मैं देखो काड नहीं मिला तो तुम्हारा चर्च बंद किया जा सकता है और यह तो तुम से बड़ा कोई बेफकूफ नहीं होगा जो एक छोटे से काड के चकर में अपनी मीटिंगें बंद करवाए लोगों की फेलोशिप रेक करवाए कई चर्च के लोग कहेंगे ऐसा बेफकूफ पादरी हमारा पास्टर इतना बेफकूफ उसके पास इतनी अकल नहीं मीटिंगें रुकवादी हमारी अच्छा यह पता कौन सोच है जो आते नहीं है जब लोगडाण हुआ तब फोन उनके आते थे जो आते नहीं थे चर्च कपसे लगेगा हमने गाँ जब लग रहा था तब कहां थे हमारी आपके ऐसों के फोन तब उभरते हैं नभी जो कह रहे हैं वो होने वाला है पंजाब में शुरू हो चुका देखिए आज नहीं तो कल नहीं तो परसों यह चीज़ आईगी हम बहुत खुश हैं यह हमारा जिखलाग है भाई हमारी है आप रिजिटर्ड हैं जी आपके बाद बोर्ड है हाँ यूँ देखेंगे अच्छा रिष्ट्रेशन नमबर दिखाईए यह वो आपका अच्छा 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 आप उस जनरल बॉडडी के मेंबर नहीं है उद्धर आपको रिन्यू कराना पड़ेगा उनसे एक पर्मिशन लेनी पड़ेगी सजमारी है आपके भाई आम क्या करें उनने का देखिए अगर नहीं होता तो अपर ताला लगाओ बंकरो मीटिंग अपनी आएए मैं पढ़ता हूं नभी के मैसिज से छोटी कली से अपने अधिकार और अपने सवागे खो देंगे उनकी प्रॉपटी चली जाएगी और उनके आत्मिक अधिकार जो लोगों के सामने है वो खो चले जाएगे अमेरिका में तो इतना बुरा होगा कि उन चर्चेस को नभी ने बताया बारूद के गोदाम बना दिये जाएगे बारूद रखने के गोदाम बना दिये जाएगे उन चर्चेस के सुनिए हरेग जो यहां बैठा है आज जो प्रचार हो रहा है पतानी मैं क्यों बोल रहा हूँ आज यह इसका जिम्मेदार होने जा रहा है यहां प्रगढ़ होगा तुम बेटा कौन से विश्वासी हो जैसे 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 दबाओ बढ़ेगा और यह हो गई यह मैसेज़े पढ़ रहा हूँ आपके सामने यह बहुत कठिन हो जाएगा सामना करना क्योंकि सामना विरोध करने का मतलब अपने अधिकारों को खोना और कई उनको यह अजमाईश होगी कि उनके साथ मिल जाएं क्योंकि वो यह समझेंगे कि यह बहतर है कि खुदा की सेवा पूरे जनता के सामने अराम से करी जाए इस संसा के ताने बाने में रहे के बनिजबत उसके कि खुदा की बिल्गुल सेवा करी ना पाएं हमारे तो मिनिस्ट्री बंद हो जाएगी प्रचारी बंद हो जाएगा चर्ची बंद हो जाएगा अरे कार्ड के चक्कर में सब क्यों खो रहे हो ले लो कार्ड दर्ज करवा अपना नंबर बट दे अर पर वो गलती करते हैं यही गलती करेंगे to believe the devil's lie is to serve Satan शतान के जूट पर यकीन करना अर्थाच शतान की सेवा करना है यहां तक कि आप उसे यहोवा कहना चाहें पर चुनेवे भरमाए नहीं जाएंगे यहां तक कि यहां के भी अब खुल के बोलू यहां के भी चुनेवे भरमाए नहीं जाएंगे यहां मैं पहले से बोल रहा हूं आपसे कि जब यह घटे तो यह मत समझना यह अभी lockdown हुआ था तब चर्च बंद हुआ अब तो चर्च वैसे भी बंद हो गया कहां जाएं प्रभु भोज कहां हो हमारा कितना बढ़िया बैठके प्रभु भोज की सबाओ इसलिए इन मिटिंग्स को बहुत चेरिश करिए जो मौका मिल रहा है लेकिन एक चीज़ है बहुत ज़्यादा देर बंद नहीं होगा अभी आगे पढ़ता हूं आफके सामने बढ़ी प्यारी बात पर चुनेवे नहीं भरमाए जाएंगे अब जब यहसा समय आएगा चर्च बंद हर चीज बंद अब क्या करें जो चुनेवे केवल वो रखी ही नहीं जाएंगे सो रक्षित कौन रखेगा आप यह है टाइम जब तीसरा खिचाओ अब सीन पे आएगा अमीन अमीन अब बात समझ में आई यह जी मैं आपको सही दर्शन दे रहा हूं मैं आपको कोई गलत दर्शन नहीं दिखा रहा है और उस खुदा के सामने हाजर नाजर उनकी मौझूद की को जानते वए कह रहा हूं यह आप से कि मैं आपको खुद दर्शन नहीं दिखा रहा हूं मैं इसका दोशी नहीं हूं आज जो सही पिक्चर आपको दिखा रहा हूं किसी धोके में बत रहना थाट पुल के प्रत्याक्षीतों है इन चीजों के लिए तैयार है टेस्ट कौन जहिलना चाहता है टेस्ट कोई रास्ता बताओ यार बगए टेस्ट वाला टेस्ट के बगए कोई रास्ता नहीं है टेस्ट तो लगेगा भाई परिक्षा देनी पड़ेगी यह है परिक्षा, परिक्षा बता रहें कौन सी परिक्षा है लास्ट यह मैंने बोला था, अक्टोबर के बाद आईगी याद है आपको आप देखें बिदन सरकार क्या कर रही है और यह डॉलर कैसे गिर रहा है अब अमरीका से यह चालू होगा और चालू होते होते हैं यह पूरे दुनिया को अपनी गिरिफ्त में लेगा इंडिया में भी इसके काम चालू हो चुके हैं यह बहुत लंबे उचे लेवल पे एक ताना बना जोड़ा जा रहा है आपको मालू है वच्चन के नुसार, मोहरों की किताब के नुसार तब मैं कहूंगा इतने साल क्या पढ़ा और क्या सुना जब चर्च बंद हो, हमारा चर्च बंद कैसे हो गया मैं सोचता हूँ, यह गलत्थी थे सही होते तो चर्च चल रहा होता इनका, अरे जाओ यहां से सही चर्च जोइन कर लो जाके नभी कह रहा है, एक समय आएगा, आई यह मैं पढ़ के सुनाओं यह मैं रुकता हूँ, एक मुनेट I don't know why I'm feeling led to say these things मैं नि जानता क्यों मैं एर कॉख बाई मिल रही इन बातों कहने के लिए God bless But it is in that context that the place of temptation become the place of throne पर यह उस तंदर में है कि जो जो अजमाईश का स्थले, परीक्षा का स्थले वही स्थान बनता है सिहासन का How I love old quotes I love them I believe according to Revelation 13, 16 मैं विश्वास करता हूँ, प्रकाशवा कि 13, 16 that the bride will have to continue preaching I'm reading it, sorry Bride will have to stop preaching जिनका प्रचार चलता रहेगा वो bride नहीं होंगे Yes जो bride होंगे उनका प्रचार रुक जाएगा यह बातें message में हैं For the beast is demanding the mark in the hand क्योंकि पशु जो है वो हाथ में चिन की मांग करता है or forehead if permission to preach be granted या माथे पर अगर अधिकार मिले अनुमती मिले प्रचार करने का I'm coming back मैं वापस आ रहा हूँ जब ये शिकंजा चालू होगा पूरी दुनिया पे ये है अजमाईश की घड़ी जो मसी जगत में चर्चिस पे आईगी एक सर्वव्यापी संगठन मसीहत के नाम पे कोई भार के नोई मसीहों में एक order पास होगा अगर आप अगर आप देखें कुछ हद तक ग्रेवियार्ड में और जगाओं पे आपको यह वैसे भी देखना शुरू हो चुका है और ये दिख रहा है ये हवा मिल रही है और ये समझ में अब ये पूरा रूप लेने जा रहा है चर्च को भी लेके और जो जॉइन करे चलो जो जॉइन करे वो प्रूव कर रहा है कि मैं खुदा का नहीं फ्यूचर हों के मेसेज में ये कहां से बात निकल के आ रही है आज और ये क्या मेसेज है लेकर आगे देखिए फॉर्द आगे ये भी है कि जो चुनेवे हैं के बल सुरक्षित रखे ही नहीं जाएंगे जैसे ये भाव एक प्रतिमा बनेगा मूरत बनेगा जो की पशु के लिए खड़ी करी जाएगी जिस समय ये मूव स्ट्रॉंग होता जा रहा होगा संद रैप्चर में चले जाएंगे तो रैप्चर कब है जब ये मूव आके स्ट्रॉंग हो रहा होगा और खुदा को मालूम है कितने तापमान में मुझे अपनी दुलन ले जानी है अभी ये बढ़ ही रहा होगा अलोग जीजस विल कम और अपने दुलन को ले जाएंगे मेरा सवाल फिर रैप्चर कब होगा इन दियार अफ तेम्टेशन परिख्षा की घरी में ये हो जाएंगा समय वो समय जब रैप्चर आएगा बहुतेरों के लिए ये गिरावट का समय होगा पर कुछ के लिए ध्यान पूर्बा के से सुनिये ये एक प्रमोशन होगा ये वो समय होगा जब दूद फिर से प्रगट होगा और कहेगा अब रहाम के शाई वंच प्राम के शाई वंच मत डर मैं तेरे साथ हू हम क्या खाएंगे क्या तुने नईफ से व काही में नहीं पड़ा जो आज सुभा पड़ा गया देखें कैसे पवित्रात में एक संदेश उठाते हैं मचली और रोटियां फिर से बढ़ा दिये जाएंगे और खुदावन अपने लोगों को सम्हाल के रखेंगे एक अलोग की तरीके से एक अलोग की कर्थ विवस्था में डॉलर कहां से आएगा? हमें नहीं मालूम रुपय कहां से आएगा? नहीं मालूम फीज कहां से पे होगी? हमें नहीं मालूम और सब पे हो जाएगा यही नहीं कानिया की खतम नहीं है यह तो बहुत छोटी-छोटी बाते हैं वो खुदा जाएंगे a sweep एक भाव लहन एक जुंड को इखटा करा जाएगा which kind of group कौन सा जुंड that white horse rider is for which group वो शुवेद घोड सवार किस के लिए है कौन सा जुंड के लिए है don't join up with them उनके साथ मत जुड़ना who don't join up with that council तू उस संग के साथ मत जुड़ियो oh bride can't you hear that voice in these last hours your hour of temptation is coming but it's not just temptation it's a promotion because we know when that move becomes tight it's that time watch the third pull then how God takes you up that's the hour we are living in that's the time God gives rulership अब सुनिये मैं close करना हूं सोचाता हूं जल्दी करूंगा क्या बोल। जिस दिन सोचता हूं जल्दी करूंगा यार क्या होता है मुझे है नहीं उस भाई उस भाई उस भाई को ट्रेन पकड़नी है यार चलो खेर प्रूंगा है Amen See आप देखेंगे And और अपने जीवनों में He starts giving you little victories वो आपको छोटी छोटी जीते देता है वो अपको छोटी जीते देता है प्रूटी बातों के दिनों को किसने तुछ जाना है He starts giving you little victories in life वो आपको जीवन में छोटी-छोटी जीतें देने लगता है एक कारण से ताकि आपके विश्वास को उठाएं कि आप थकित या मूर्चित न हो जाएं पर आपको नया बल मिले वो जो खुदावन पर इंजार करते हैं वो अपनी ताकत को नया करेंगे थापके चाओ उनकी ताकत को नया कर देगा एस और वेस्ट विश्वास पूरा बार पश्चिम एक मिलेंगे नौर्थ और साथ मिलेंगे और जब ही ओने लएगा ठीक याद रखिए पिछला हमारा सेमिनार कितने लोग थे वहाँ पर 400, 450 साड़े 400, 400 लोग दाओ 400 के साथ गया विगा देवा 200 के साथ गया क्योंकि 200 थे जो थक गय थे कुछ और थे जो आ सकते थे पर वो घर पे इंजार कर रहे थे जो गिंती है वो बढ़ सकती थी पर 400 ताक एक यूद को लड़े ताक एक सेवकाई को पूरा करे यह वो काणी जिसमें हम रहे रहे हैं Amen Can you catch the mystery? The mystery finishing in Jafet बोस भेत पूरा होता हुआ यह पेत में All the way to Israel इसराइल तक के पठीक उस्से पहले वो अपने अनुगरे को दिखाने चादे कुछ लोगों का विश्वास उठाने लगते हैं The lost seed of Abraham which is found in these last days जो इनन के दिनों में पाया गया है चाहे छोटी गवाई चाहे बड़ी गवाई I've noticed कर एक season है गवाईयों का Amen What are these for? क्या है? किसके लिए हैं यह? Lift you up ता कि आपको उठाएं to stand that time ता कि उस समें आप दृडड खडे रह पाएं He's building your faith muscles वो आपके विश्वास की मासपेशियों को बड़ा रहा है विकसित कर रहा है And take every ounce of that vitamin He gives you and drink it और हर एक छोटा छोटा हर एक अंश भर भी जितना वो वाईटमन देते हैं उसे लेके पी लीजे जितना भी देते हैं And start flexing your muscles और अपने जो मासपेशियों ने तानिये विश्वास के साथ अपनी उपासना में उसकी उपासना करने में And just wait और ठीक यादर विजार करिये वे जो यहुवा पे इंजार करते हैं वो अपने बल को नया करेंगे Then comes the light through the lattices Amen And then God says I give you rulership I give you authority This is my beloved son This is my beloved daughter This is my priya putri I give him authority Can you say amen The test And after the test Rulership Adikar मैं लेकिन एक चीज़ दिखाना चाहता हूं लेकिन एक चीज़ मैं एड कर रहा हूं The place वो स्थान Where temptation takes place जहां पर ये परिक्षा होती है Is the place वही वो स्थान है Where you are given authority जहां पर आपको adikार मिलता है God bless you God bless you Amen Alleluya Lord Ling, see you on 28th 27th May is Pentecost 27th May is Pentecost We are meeting around priest of Pentecost then God really bless you And may God really bring up Pentecost amongst us A jubilee of the going home Can you say Amen? God bless you God bless you God bless you Blessed be the name of the Lord Blessed be the name of the Lord He is worthy to be praised and adored So we lift our holy hands What a call What a call Sing and blessed be the name Blessed be the name Blessed be the name Of the Lord A little lower chord A little lower chord Lower chord Blessed be the name Of the Lord He is worthy to be praised and adored So we lift our holy hands Jesus is worthy to be praised and adored Sneezes Blessed be the name Blessed be the name Blessed be the name Blessed be the name Of the Lord He is holy He is holy, King of kings, Lord of lords He is holy, holy, He is holy King of kings, Lord of lords, I worship Him King of kings, Lord of lords, I worship Him Holy, You are holy King of kings, Lord of lords, You are holy Holy, You are holy King of kings, Lord of lords, I worship Him King of kings, Lord of lords, I worship Him King of kings, Lord of lords, I worship Him Can you give us a matter of court, brother? You are the rock of my salvation You are the strength of my life Come on, musicians, please Amen You are the rock of my salvation You are the strength of my life You are my hope and my inspiration Lord, unto You will I cry I believe in You Believe in You For You're faithful unto me You have been by hell You have been by hell In times of need Lord, unto You will I play You are the rock of my salvation You are the strength of my salvation You are the strength of my life You are the strength of my life You are my hope and my inspiration Lord, unto You will I cry I believe in you I believe in you I believe in you For You're faithful unto me For You are faithful unto me You have been by hell In times of need Lord, unto You will I play You are the rock of my salvation You are the strength of my life You are my hope and my inspiration Lord, unto You will I cry Jehovah Jireh My provider His grace Is sufficient for me For me, for me Jehovah Jireh My provider His grace Is sufficient for me My God shall supply all my need Amen According to His riches and glory He will give His angels charge over me Jehovah Jireh is for me For me, for me Jehovah Jireh Cain For me Can you put one chord, ahaya? Jehovah Jireh Jehovah Jireh My provider His grace Is sufficient for me For me, for me Hei WoW-Chira I provided his grace is sufficient for me my God shall supply all my needs according to his riches and glory He will give His angels charge over me Jehovah Jireh cares for me For me, for me Jehovah Jireh cares for me My court shall supply all my needs According to His riches and glory He will give His angels charge over me Jehovah Jireh cares for me Can you see the royal seed of Abraham? Jehovah Jireh cares for me For me, for me Jehovah Jireh cares for me You can say that tonight For me, for me, for me Jehovah Jireh cares for me For me Jehovah Jireh cares for me For me, for me Jehovah Jireh cares for me Yes, for you brother For you sister For me For me, for me For me, for me Jehovah Jireh cares for me Jehovah Jireh cares for me Jehovah Jireh is for us Amen The royal seed of Abraham Hallelujah Blessed be the name of the Lord Thank you Jesus Thank you Lord Thank you Lord Thank you Lord Jehovah Jireh cares for me Amen We always lift it up In these songs of Zion Let them surround you And bring your deliverance Amen Blessed be the name of the Lord Hallelujah Hallelujah Jehovah Jireh cares for me For me For me Jehovah Jireh cares for me I think we don't have those 200 with us That's right brother We have those 400 with us Who are ready for youth Amen Amen Hallelujah Glory to His name Hallelujah Hallelujah Thank you Jesus Hallelujah Jehovah Jireh cares for me Jehovah Jireh cares for me Jehovah Jireh cares for me You can make it personal tonight Jehovah Jireh cares for me Let this voice keep on ringing in your heart ये यहवा येरे हमारा है मिरे साथ है Amen Thank you Lord Hallelujah Oh my Hallelujah जहूँ अचारा Thank you Father Thank you Father मेरे दुश्मन के सामने आप मिर लिए एक मेज बिछाते है धन्यवाद हो रभु का नाव नवारक हो आए मेरे मन तु यहवा को धन्य के ये मेज देखिए रुवजा किश्मिश का जूस और छोटे छोटे वेफर्स वाली मेजें तो बहुत है सही मेज जो डिपिट करें सही वचन को हर जगा नहीं है वो आज आपके और मेरे पास है और ये मेज उस अबराहम के लिए थी जो जीत गया तब मल्कि सदैक ने उसे रोटी और दाखरस दिया आपसे मैं कहना चाहता हूं तू जीत गया तू जीत गई इसलिए हाँ वो रोटी और दाखरस तुम्हें दिया जा रहा है मन में कहना मैं चीत किया तू चीत गई तू सोच रह हू की हार गई तू हारे नहीं तू चीत काई सजमारी आपके इस चीज को मन में रखना मन में रखने cares for me always cares for me always hears our prayer that should be the name of the Lord I just feel like going on time is up we need to stop but let me say this मैं एक बाद बोलूँ आप से सबा समाप्त हो जाए आप समाप्त मत हो ना station पर कोई सोचे पागल आगाए सोचने दो बस में सोचे कोई पागल बैठे गुन गुना रहे हैं क्या गुना आते रहते हैं अरे गुनाएंगे यहोवा की श्टूती करो आमें जहोवा जारा केर स्वावा वाड़ वर्शेब अरे लुज्या गभू का नाब बारा अपनी लाइनों को बना लीजे कि हम इस तूसे चरण को शुरू कर सकें गड़ ब्लेस यू अपने बैक्स को रख लीजे ताकि हम लोग आगे बढ़ें गड़ ब्लेस यू हम लोग आईए उस गीत को गाएंगे Salvation, Honor, and Glory, and Power और जब गीत चलना हूँ मैं चाहूँगा भाई अजे अब भाई में मल मेज को सामने लेके आएं Vereो, Amen, Amen Amen Salvation, Honor, and Glory and Power के पेलों भंच जो और डो जार और और बो और बार बेलों जाम His name is Jesus, oh my Jesus, Jesus Christ my Lord, His name is Jesus, oh my Jesus, Jesus, Jesus Christ my Lord, oh hallelujah, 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 thank you Jesus. प्रातना की मुद्रा में आप लोग बैठें और जब मैं वचन से चाहूंगा कि मैं उस वार्णिंग को आपके सामने पढ़ू इससे पहले कि हम मेज में आगे बढ़ें पहला कुरंतियों उसका ग्यारमा ध्याय उसकी तेश्मी आयत से क्योंकि ये बात मुझे प्रभू से प तोड़ी और कहा ये मेरी दे है जो तुम्हारे लिए है मेरे स्मरण के लिए यही किया करो इस रीति से उसने ब्यारी के पीछे काटोरा भी लिया और कहा ये काटोरा मेरे लहू में नई वाचा है जब कभी पियो तो मेरे स्मरण के लिए यही किया करो तो जब कभी तुम य प्रभू की रोटी खाते और इस कटोरे में से पीते हो तो प्रभू की मित्यु को जब तक वो ना आए प्रचार करते हो। जाचते तो धंड ना पाते और अंदू प्रभू हमें धंड देकर हमाई तारना करता है इसलिए कि हम संसार के साथ दोशी ना ठेरें इसलिए हैं मेरे भाईयो जब तुम खाने के लिए खटे होते हो तो एक दूसरे के लिए ठेरा करो यदि कोई भूका हो तो अपने घर में खाले जिसे तुमारे खटा हो ना दंड का कारण ना हो शेश बातों को मैं आकर ठीक करूँगा प्रभू जी हमारे शक शुभा सस्पीशन्स हमारे दरों को गुनाहों को अपराधों को आपके सामने लाते हैं मांगते हैं शमा करें खुदा उन येश्मसी गुज़े दिनों में जो हमने अनुचित चाल चली शमा करें अपने पवित लहू से हमें धोएं पाक साफ करें पवित रात्मा से भरें और एक सही रिती से इस मेज में हमें भागिदार होने का फजल दें कि इसमें से एक बरकत ही लेके जाएं प्रभी येश्मसी ये रोटी जो आप तोड़ी जाएगी जो आपके टूटे बदन को तर्शाती है जब हम इसमें भागिदार हों आपके टूटे बदन की सामर्थ हमें ऐसी पैवस्त हो हम आपका बदन हो जाएं यहां तक कि आपका वो बदन जो अब है बन जाएं यानि रैप्चर में चले जाएं और ये रोटी का खाना दर्शाए इसी एकता को तो येश्मसी के नाम से आमीन थैंक यू लोड़ प्रेस लोड हालिलूया ब्यारी के पीछे प्रभू ने कटोरा भी लिया और कहा ये मेरे लहु में नई वाचा है ठैंक यू लोड़ जब कभी पियो तो मेरे स्मरण के लिए यही किया खरो ठैंक यू जीज़र ठैंक यू लोड़ धन्यवाद देते हैं प्रभु जी इस बरकत के कटोरे के लिए सच में खुदावन ये याद दिलाता है उस रात को जब आपने चेलों के साथ रोटी तोड़ी और ये प्याला बांटा धनेवादो आपने कहा ये मेरे लहू में नई वाचा है दुआ है कि जब इसमें भागिदार हों तो आपके लहू की सामर्थ इतनी ज़ादा हमारे जीवों में पैवस्त हो कि हमारे सोच हमारे काम हर चीज आप बन जाएं और पुराना मनुशत्व का सांफ मर के भसम हो और हम यहां से रैप्चर में चले जाएं प्रभू येश्मसी के नाम से आमें प्रेस लॉड जो भाई भेन भागीदार होना चाहते हैं घुटने के बलाएं केवल जिनका बबतिस्मा हुआ और जैसा मैं पहले भी कह चुक हम बहुत छोटा ठुकड़ा और घुट लें दर्शाने के लिए मात्र की आप उसमें भागीदार हो रहे हैं गौड ब्लेस यू मौन रहें और प्रभू की मित्यू की यादगारी में बने रहें आमें